X eighty two E S plus Casio company का है। मैंने भी ऑर्डर किया है दस तो दिल्ली सेंटर के लिए, ठीक है? तो जो लोग पास नहीं होगा हम लोग से ले लेना, ठीक है? ओके तो चलो भैया गुड इवनिंग ठीक है, कल हमने एक एक पूरा ओवरव्यू लिया था एंड अभी वाला जो है, हम लोग उसको बिल्डिंग ब्लॉक्स नाम देंगे। तो आज से क्लास पे ध्यान देना बहुत आवश्यक, ठीक है? और एक भी सेकंड अगर सावधानी हटी तो दुर्घटना घटी, ठीक है? तुम लोग ये समझ लो कि ये जो thirty one thousand eight hundred rupees दिया है, इसको दस से बटा करो मतलब डिवाइड करो तो हर एक क्लास आज से तीन हज़ार रुपया का है, ठीक है? यही है दस क्लास। शुरू का जो दस क्लास जो समझ गया, जो रस है वो पहला दस क्लास में ही है, बाकी सब बेकार है, ठीक है? तो चलो, हेडिंग लगाएँगे time value of money. Heading लगाएँगे Time Value of Money. आज एकदम क्लास में टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, ठीक है? Time Value of Money, ठीक है? अब देखो, अभी ऑनलाइन में है तुम्हारा करीब करीब पंद्रह लोग, ऑफलाइन में है पंद्रह लोग, ठीक है? तो जिसको नहीं समझ में आएगा, जो मेरे को नहीं बोलेगा, वो उसका प्रॉब्लम है। मैं दो बार पूछूँगा, तीन बार पूछूँगा, पचास बार बताऊँगा, लेकिन तुमको बोलना पड़ेगा कि मेरे को नहीं समझ में आ रहा है, ठीक है? स्लो जाना है, फास्ट जाना है, ठीक जा रही है, तो तुम लोगों को बताना पड़ेगा, ठीक है? चलो, तो सबसे पहले एक बेसिक चीज समझना, बगल से थोड़ा साउंड आएगा, इग्नोर करना, ठीक है? एक्चुअली हमने ट्राई किया है कि एक पब टाइप का बनाने का, तो इसीलिए बीच में तुम लोग का जब माथा भारी हो जाएगा पढ़ पढ़ के, तो बीच में पब टाइप का साउंड आएगा। एंजॉय दैट म्यूजिक ऑल्सो, ठीक है? तो इतना से बोरिंग हो जाएगा ना, समझ रहे? जब पब का म्यूजिक का साउंड आएगा तो हम लोग एंजॉय करेंगे उसको दो मिनट के लिए। तो देखो, एक चीज समझना, यहाँ पर दस हजार रुपया जैसे मान लो हम तुमको देगा, मानना है हम पैसा देगा नहीं, ठीक है? दस हजार रुपया हम तुमको देगा, एक साल के बाद में हम बोला मेरे को ग्यारह हजार रुपया चाहिए, तो जब देगा तो माइनस और जब लेगा तो प्लस, ठीक है? कितना परसेंट का रिटर्न बैठ रहा है? देखो हम लोग सब ना, हम लोग सबका खून में होना चाहिए प्लस माइनस मैथ्स, ठीक है ना? तो ये अंदर से समझने वाला चीज है कि हाथ काटे तो ये CM1 निकले, ये चीज समझ लेना, ब्लड में आना चाहिए ये चीज, ठीक है? नहीं तो, नहीं तो फिर पढ़ के कोई मतलब नहीं, हम लोग से पढ़ के कोई मतलब नहीं है, ठीक है? तो ये कितना परसेंट का रिटर्न आ रहा है? दस परसेंट का रिटर्न आ रहा है। ये दस परसेंट जो एक्स्ट्रा जो दे रहे हैं, जो एक्स्ट्रा जो हजार रुपया दे रहे हैं, ये क्यों दे रहे हैं? ये जो हजार रुपया जो किसी को कुछ भी समझ में नहीं आएगा ना, तुरंत तुरंत चैट बॉक्स में बोलेगा, ठीक है? फिर मेरे को रात में सोते टाइम तुम लोग बोलेगा what the hell is this, आप बताते नहीं है, ठीक है? एक बार बारह बजे मैसेज आया, बच्चा बोल रहा है डर लग रहा है। हम बोले क्यों? बोला भैया एग्जाम पास में आ रहा है, क्या करें? बोला बारह बजे मैसेज करने का टाइम है, डर लग रहा है।
ठीक है, तो हजार रुपए जो एक्स्ट्रा दे रहा है इसको हम लोग बोलते हैं ब्याज, इंटरेस्ट। ये क्यों पे होता है ध्यान से देखना, क्योंकि सबसे बड़ा जो रीजन है, ठीक है, हर पैसा के साथ में क्या है, बहुत सारे रीजन होता है, पैसा के साथ में एक रिस्क। ए, तुम फर्स्ट बेंच में बैठेगा बोला था ना, तुम पीछे चला जा, उसको ना एक्चुअली थोड़ा सा प्रॉब्लम है, तो एक जन कोई भी पीछे चला जा बस, तुम फर्स्ट बेंच में बैठेगा, बोल देगा भाई, सब दोस्त लोग ही तो है, शर्माता क्या है, ठीक है। देखो तो रिस्क फैक्टर, रिस्क फैक्टर क्या है समझो। आज हम अपना दोस्त को पैसा देगा, अगला दिया नहीं दिया, ठीक है ना। आज बैंक के बारे में सोचो, बैंक कितना लोग को पैसा देता है, नीरव मोदी को दिया, विजय माल्या को दिया, अनिल अंबानी को दिया, क्या हुआ, डूब गया पैसा, ठीक है ना। सो बेसिकली पैसा के साथ में एक रिस्क फैक्टर एसोसिएटेड है, ठीक है, रिस्क फैक्टर एक एसोसिएटेड है, ठीक है। तो पैसा इंसान अपना नहीं दिख रहा है, अच्छा उस तरफ वाला नहीं दिख रहा है, ठीक है, थैंक यू। जो पैसा जो है उसके साथ में एक रिस्क फैक्टर एसोसिएटेड है, ठीक है। आज देखो मेरा क्षमता नहीं है तो हम क्या करेंगे, पैसा एफडी में लगाएँगे, उसके बाद मेरा थोड़ा सा रिस्क एपेटाइट बढ़ेगा तो हम रियल एस्टेट में लगाएँगे, फिर थोड़ा सा और क्षमता बढ़ेगा तो हम अनसिक्योर्ड बॉन्ड्स में पैसा लगा सकते हैं, जहाँ मान लो कि मेरे को थोड़ा रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा मिलेगा, ठीक है। तो फिर मान लो हमको अगर लगेगा म्यूचुअल फंड में लगाएँगे, फिर डायरेक्ट इक्विटी में करेंगे, फिर जुआ फाटका F N O future and option में लगाएँगे। तो रिस्क के हिसाब से इंसान पैसा लगाता है, जितना ज्यादा रिस्क उतना ज्यादा रिटर्न, ठीक है ना। तो रिस्क फैक्टर है पैसा के साथ में, इसीलिए भी हम लोग ब्याज पेमेंट करते हैं। उसके बाद दूसरा जो फैक्टर है मनी के साथ में एक अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है, वो पैसा का ऑल्टरनेटिव यूज हो सकता है, जो पैसा हम तुमको दिया वही पैसा हम कहीं और लगाता है, इन्वेस्ट करता है सेल्फ कंजम्पशन में, तो वही पैसा हम तुमको दिया तो बदले में मेरे को कुछ चाहिए। It's always give and take, it's always give and take in life, remember. कोई भी कभी भी तुम्हारा अगर नाजायज फायदा उठाए तो सीधा ना बोलना सीखो, ठीक है। हमको अभी दस साल के बाद में ना बोलना आया है, करियर स्टार्ट किए दस साल के बाद में ना बोलना आता है, खुल के ना बोलो, नहीं समझ में आ रहा ना बोलो, बात खत्म हो गया। महा लाइफ महा रूल्स, ठीक है ना, एकदम सिंपल है, नहीं समझ में आ रहा ना बोलो। तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है पैसा के साथ में, ठीक है। सबसे बड़ा चीज जो ये है, एक चीज सोचो, आ, जैसे फॉर एग्जांपल रेंट का एग्जांपल ले लो, ठीक है। जो भाड़ा का घर पे रहता है वो समझ सकता है कि हर साल उसका रेंट रिवाइज होता है। आज अगर मान लो दस हजार का रेंट है पर मंथ, एक साल के बाद में वो बारह हजार हो जाएगा, फिर चौदह हजार हो जाएगा, फिर सोलह हजार हो जाएगा, ऐसे करके रेंट बढ़ रहा है। हर चीज महँगा हो रहा है विद टाइम। मतलब ये समझ लो कि दस साल पहले अगर कोई एक लाख रुपया कमाता था तो जितना भी सारा नेसेसिटी वाला चीज था वो पूरा होता था, लेकिन आज के दिन पे अगर वो एक लाख रुपया कमाएगा तो क्या वो सेम स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग से जी पाएगा? The answer is no. Reason क्या है? इन्फ्लेशन, हर चीज का दाम महँगा हो रहा है, तो वो सेम स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग से रह पाएगा, ज्यादा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग से रह पाएगा ना कम? कम कम क्यों? क्यों कम?
क्योंकि वो सेम चीज तो खरीद नहीं पाएगा। इसीलिए तुम देखो जो लोग अपना पैसा एफडी में लगा रहे हैं वो लोग को समझ में भी नहीं आ रहा है, लेकिन धीरे धीरे करके उसका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग कॉम्प्रोमाइज हो रहा है। फॉर एग्जाम्पल जैसे मान लो स्टैंडर्ड कैसे कॉम्प्रोमाइज होता है, जैसे मान लो एक टाइम पे तुम्हारे घर पे एयर फ्रायर था, बट धीरे धीरे करके क्या हुआ, अब तुमको लगता है वो एक चीज एक वेस्ट है, मतलब अब तुमको उसका उतना यूटिलिटी नहीं लगता है, तुमको लगता है मेरे लिए उतना यूजफुल नहीं है, तो धीरे धीरे करके तुम देखेगा तुम्हारा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग कॉम्प्रोमाइज हो रहा है। तो अब जैसे सोफा हो गया, डाइनिंग टेबल हो गया, एक बेसिक चीज बता रहे हैं, ठीक है ना। तुम देखेगा दस साल से धीरे धीरे करके हम लोग के घर पे ये सब चीज आना बंद हो गया। तो तुम देखेगा कि स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग जो चीज है ना, मतलब चीजें इतने इतना तेजी से दाम बढ़ रहा है, ठीक है। वाटर बेसिक चीज जो होता है, वाटर प्यूरिफायर हो गया, घर में कौन सा सब्जी बन रहा है, ठीक है, तो तुमको हर चीज में फील होगा कि यार स्टैंडर्ड लिविंग कहीं ना कहीं मेरा कॉम्प्रोमाइज हो रहा है। तुम कौन सा मोड ऑफ कम्युनिकेशन से ट्रैवल कर रहा है, ठीक है, हर चीज में तुमको समझ में आने लगेगा धीरे धीरे करके, ठीक है। तो अपने देखो, तो एक बात बताओ, अगर मान लो एक लाख रुपया ये था टेन इयर्स अगो, ठीक है, और आज टुडे जब दोनों का वैल्यू सेम नहीं है, भाई वैल्यू सेम नहीं है इसका मतलब क्या, परचेजिंग पावर, पैसा का जो परचेजिंग पावर है वो धीरे धीरे करके क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, सेम रह रहा है ना गिर रहा है, गिर रहा है, गिर रहा है ना, क्योंकि मैं सेम पैसा से ज्यादा बंडल ऑफ गुड्स खरीद पा रहा हूं, सेम ना कम, कम, तो इसीलिए हम लोग क्या बोलते हैं, value of money, value of money dash over time, बताओ क्या होगा, डिक्रीजेज ओवर टाइम। एंड इसीलिए जो इंटरेस्ट है उसको इकोनॉमिक्स के भी कॉन्सेप्ट में समझाया गया है। जो लैंड देता है उसको क्या मिलता है, रेंट, एंटरप्रेन्योर को मिलता है प्रॉफिट, जो लेबर देता है उसको वेजेस, तो जो कैपिटल दे रहा है उसको क्या मिलेगा, इंटरेस्ट, ठीक है ना। तो इंटरेस्ट क्या है, समथिंग एक्स्ट्रा। देखो मैं यहां पर लिख रहा हूं, संग संग लिखते चलना, संग संग अब यहां तक जो भी लिखा है कॉपी करते चलो। वैसे सुनो, कॉपी अगर कुछ छूट, कॉपी मत करना उतना, कुछ छूट भी जाएगा ना तो ये सारा नोट्स ड्राइव पे अपलोड हो जाता है। ये तुम्हारा ऐसे आएगा, April May 2025 क्लास नोट्स सब अपलोड हो जाएगा। कुछ मिस आउट हो जाए तो क्लास देख के लिख लेना, क्या दिक्कत है। मेन है समझना, फिर घर में जाके उसको रिवाइज करना। अभी जो हम पढ़ा रहे हैं ना उसको घर में जाके रिवाइज करेगा तभी तुम्हारा अच्छा नंबर आएगा। विजन से पहले रिवीजन जरूरी है, ये बात याद रखना, ठीक है, हमेशा याद रखना, ठीक है। तो value of money dash over time. अब क्या बोल रहा हूं सुनो, क्या है interest, something extra, something extra in order to compensate, in order to compensate for the loss in the value of money, ठीक है, something extra in order to compensate for the loss in the value of money, ठीक है। सबको समझ में आती है मेरी बात, हाँ या ना? सबको समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। Something extra in order to compensate for the loss in the value of money, is it okay?
अब देखो ये है ब्याज, ठीक है ना, बेसिक चीज हो गया ब्याज। अब ब्याज का दो फॉर्म होता है, एक होता है simple, एक होता है कंपाउंड। जब खाली प्रिंसिपल पे ब्याज लगेगा that is simple, जब ब्याज पे ब्याज लगेगा that is compound, ठीक है। चलो आओ हेडिंग लगाना, हेडिंग लगाते चलो, हेडिंग लगाते चलिए। कोई भी डाउट होगा तो तुरंत तुरंत चैट बॉक्स में बोलेंगे, ठीक है ना। simple interest, इसका जो अदर नेम है commercial, commercial rate of interest, commercial rate. अभी मैं जो भी पढ़ा के जाऊंगा मेरा बात ध्यान सुन लेना, उसके आगे का पूरा पोर्शन, उसके आगे का पूरा पोर्शन कंप्लीट करेगा टिल टर्म स्ट्रक्चर, ठीक है। अभी लगातार क्लास होगा 25-26 तारीख तक, मैं जो करा के जाऊंगा उसके आगे का पूरा रिकॉर्डिंग से पूरा बढ़िया से करके रखेगा, ठीक है। और रात में जो क्लास होगा पेपर बी का वो सब पूरा प्रॉपर अच्छे से अटेंड करेगा, ठीक है। तो अभी ऐसे कंफ्यूजन क्या हो रहा है कि के लिखा हुआ है तो क्या हम अटेंड नहीं कर सकते क्या? कौन मना किया तुमको? तुम ऑनलाइन में अटेंड कर भाई। ओ लिखा हुआ है तो ओ मतलब ऑनलाइन, ये लिखा है ताकि समझ में आए जो फिजिकल आना चाहता है उसके लिए, समझ गए ना। के मतलब Kolkata, डी मतलब दिल्ली एंड ओ मतलब ऑनलाइन। तो जो ऑनलाइन में करो तो सारा क्लास अटेंड कर सकता है, तुम लोग भी सारा ही अटेंड कर सकता है, कोई भी कोई भी क्लास अटेंड कर सकता है, जितना क्लास हो रहा है सारा अटेंड कर सकता है, ठीक है ना। चलो एक बात याद रखना, जितना लाइव क्लास करेगा उतना ज्यादा नंबर आएगा, ये बात याद रखना, जितना लाइव क्लास करेगा, ठीक है ना। Simple interest is commercial rate of interest. अब मेरा बात ध्यान सुनना, मैं बोलता हूं सौ रुपया लगाया चार परसेंट पे तो दो ब्रांचेस निकालेंगे, सौ रुपया और चार रुपया। फिर दोबारा सौ से निकलेगा सेकेंड ईयर में सौ रुपया और चार रुपया। क्या यहां से ब्रांचेस निकलेगा? नहीं। थोड़ा जोश में आइए, ठीक है, इतना ट्रैवल करके आए, थोड़ा जोश में आइए। क्या ये चार से ब्रांच निकलेगा? नहीं निकलेगा, ठीक है। तो हर साल इंटरेस्ट का जो अमाउंट है वो सेम है कि बढ़ रहा है कि घट रहा है? सेम है, क्योंकि किस पे लग रहा है ब्याज? प्रिंसिपल पे, तो इसीलिए simple interest नाम दिया गया। क्या नाम दिया गया? Simple interest. सबको समझ में आ रहा है क्या बोल रहा हूं? ठीक है। simple interest का जो फॉर्मूला है, जो क्लास एट में पढ़े थे, जो क्लास एट में पढ़े थे क्या था? S I is equal to P R T by hundred, principal into rate into time by hundred. ये हंड्रेड से डिवाइड इसलिए हो रहा है क्योंकि रेट अगर छह परसेंट है तो सिक्स बाय हंड्रेड, ठीक है ना। तो बेसिकली जो अमाउंट जो ग्रो होगा फ्यूचर में वो क्या होगा? प्रिंसिपल प्लस simple interest. बोलो हाँ कि ना? तो simple interest को मैं रिप्लेस करूंगा तो P plus P R T by hundred. तो क्या कॉमन आएगा जल्दी जल्दी बताओ, क्या कॉमन आएगा? P कॉमन आएगा, one plus R T by hundred, हाँ कि ना? प्रिंसिपल को बोलेंगे present value, one plus R, R by hundred को हम लोग लिखेंगे डेसिमल में which is I, and T को लिखेंगे N which is number of years. And जो अमाउंट है वो तो फ्यूचर में मिलेगा कि आज मिलेगा?
अमाउंट जो है वो फ्यूचर में मिलेगा कि आज मिलेगा? फ्यूचर में मिलेगा, तो इसको हम लोग बोलते हैं अक्यूमुलेटेड वैल्यू। तो ये हमारा फॉर्मूला ट्रांसफॉर्म हो गया, accumulated value is equal to present value one plus N I. Accumulated value is equal to present value one plus N I. सबको समझ में आ रहा है हाँ कि ना? ऑनलाइन में जल्दी जल्दी यस लिखेंगे और ऑनलाइन में ये भी बताएंगे कौन कहां से ज्वाइन किया है। फटाफट से बताओ, जगह बताओ कहां से ज्वाइन किए हो, जल्दी जल्दी बताओ। वाराणसी, दिल्ली, मुंबई, दिल्ली, नासिक, सूरत, मुंबई, असम, सिलीगुड़ी और Kolkata, बीकानेर, Kolkata. ठीक है, वेरी गुड। चलिए आइए, simple interest समझ में आया? ठीक है, तो फॉर्मूला जो ट्रांसफॉर्म हो गया, present value one plus N I is accumulated value. ठीक है, यहां तक सब लोग का ठीक है? ओके, एक छोटा सा एग्जांपल देख लो। प्रेजेंट वैल्यू दे दिया है टेन थाउजेंड, एन दे दिया है फाइव और आई दे दिया है टेन परसेंट। तो अक्यूमुलेटेड वैल्यू जो निकलेगा, अक्यूमुलेटेड वैल्यू जो निकलेगा ten thousand one plus zero point one into five. ठीक है, सो टेन थाउजेंड कैलकुलेटर का एक पूरा फुल ट्यूटोरियल है, मेरा भी और वंदिता मैम का भी है। थोड़ा हम लोग का यूट्यूब पे जाओ, ठीक है ना, इज्जत करो हम लोग का यूट्यूब का, उस पे इतना सेशन डाला हुआ है ना भाई, कोई देख लेगा तो विद्वान बन जाएगा। ठीक है, उसको जाओ और उसको देखो। रात में नींद नहीं आ रहा है क्या करेगा, कोई भी एक इंडस्ट्री एक्सपर्ट का सेशन लगा के चालू हो जाएगा। मैनिफेस्ट करना पड़ता है कि वो लोग किया है तो हम लोग भी कर सकता है। ठीक है, इन्हीं बेंचेस से निकले हैं वो लोग भी। सो टेन थाउजेंड इंटू क्या हो जाएगा, one point five, point one into five कितना होता है, point five, one plus point five is what, one point five. कितना आ रहा है बताओ, फिफ्टीन थाउजेंड आ रहा है। ये मेरा आंसर हो गया। आई हो गया तुम्हारा R by hundred, R is express as a percentage, divide by hundred करेंगे तो I rate of interest, and N का मतलब होता है नंबर ऑफ ईयर्स, एन का मतलब होता है नंबर ऑफ ईयर्स। ठीक है, सबको क्लियर है? ओके, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, बढ़े आगे, हाँ कि ना? चलो अब नेक्स्ट हेडिंग लगाना, compound interest. Compound interest, इसका जो नाम है effective, effective rate of interest, effective rate of interest, ठीक है ना। चलो आओ कॉलम टानो, सौ है तो सौ और चार, दोबारा कॉलम टानो, सौ चार, चार से ब्रांच निकलेगा क्या? हाँ, ब्याज पे ब्याज चढ़ेगा ना, तो four, four into point zero four, तो टोटल कितना हो रहा है बताओ दो साल के बाद में? टोटल कितना हो रहा है बताओ दो साल के बाद में? दो साल के बाद में टोटल कितना हो रहा है? कैलकुलेटर निकालिए, नहीं है तो फोन यूज कीजिए।
कल तक सब लोग कैलकुलेटर ले लेगा। 108.16 बोल भाई, ठीक है, ठीक है। अगर एग्जाम में बोलता है रेट ऑफ इंटरेस्ट, कुछ नहीं बोलेगा तो कंपाउंड मान के चलेंगे, इफेक्टिव बोलेगा तो इफेक्टिव, कंपाउंड बोलेगा तो कंपाउंड, कमर्शियल बोलेगा तो simple, simple बोलेगा तो simple, कुछ नहीं बोलेगा तो कंपाउंड मान के चलेंगे, simple है, ठीक है। ये दो टाइप का ब्याज हुआ। ब्याज का मतलब क्या होता है? पैसा को आगे लेके जाना, ठीक है। ओके, तो भूल से वो थोड़ा सा कुछ बटन वटन दब गया होगा, तो I will just share my screen again. Okay okay, ठीक है, वापस आ गए। अब जैसे क्या है, हेडिंग लगाना accumulation factor, इसका शॉर्ट फॉर्म है एएफ, नोटेशन है ए जीरो एन, ठीक है। ध्यान से सुनो, प्रेजेंट वैल्यू को किससे मल्टीप्लाई करेंगे तो अक्यूमुलेटेड वैल्यू बनेगा? accumulation factor से। प्रेजेंट वैल्यू को किससे मल्टीप्लाई करेंगे तो अक्यूमुलेटेड वैल्यू बनेगा? accumulation factor से। अब ये जो accumulation factor है, इसका मतलब क्या है? एवी बाय पीवी। इसका मतलब है मेरा पैसा कितना गुना हो गया। How many times my fund has grown, मेरा पैसा कितना गुना हो गया। How many times my fund has grown, मेरा पैसा कितना गुना हो गया। How many times my fund has grown. Is it clear to all of you? हाँ बोलो, हाँ कि ना? ठीक है। अब जैसे देखो ए जीरो टू एन का मतलब क्या है? Accumulation factor from time zero to time N. ठीक है, सौ रुपया लगाया, पाँच साल के बाद में वो तीन सौ रुपया हो गया, तो सौ को किससे मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन सौ होगा? तीन से। मैंने बोला पाँच साल के बाद तीन सौ हो गया, मतलब ए जीरो टू फाइव क्या हो जाएगा? Three, because my fund has grown three times, my fund has grown three times. Is it okay? अच्छा, एक और चीज देखो, ये जीरो है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है और ये फोर है। यहाँ से यहाँ मैंने सौ रुपया लगाया, यहाँ एक सौ बीस हो गया, यहाँ दो सौ चालीस हो गया, उसके बाद में आ, यहाँ पर मान लो आ, सात सौ बीस हो गया, ठीक है, और यहाँ पर वन फोर फोर जीरो हो गया, ठीक है। मेरा बात ध्यान सुनना, तो ए जीरो टू वन मतलब accumulation factor for first year कितना है? AV by PV, so one twenty by hundred कितना आ रहा है? One point two. A one two two कितना आ रहा है? Two forty by one twenty two. A two two three कितना आ रहा है? सेवन ट्वेंटी बाय टू फोर्टी कितना आता है बताओ? छह सौ थ्री। ए थ्री टू फोर कितना आ रहा है? One double four zero by seven twenty, ठीक है। तो ये कितना आ रहा है? तो ओवरऑल मेरा पैसा कितना गुना हो गया? यहाँ से यहाँ मेरा पैसा कितना गुना हो गया?
कितना गुना हो गया? 14 पॉइंट कैसे, मतलब ए जीरो टू फोर कितना है? 1.2 point two into two into three into two, तो कितना गुना हो गया? 14.4 टाइम्स। Accumulation factor का मतलब क्या हो गया? मेरा पैसा कितना गुना हो गया। सबको क्लियर है ये चीज, हाँ या ना? ठीक है, तो ये सबको समझ में आ गया। ठीक है, इसी रूल को, इसी रूल को हम लोग प्रिंसिपल ऑफ कंसिस्टेंसी भी बोलते हैं। प्रिंसिपल ऑफ कंसिस्टेंसी का मतलब क्या होता है? Accumulation factors in between can be multiplied. समझा? Accumulation factors in between can be multiplied का मतलब क्या है? अगर मेरे को ए जीरो टू फोर निकालना है तो मैं कैसे निकाल सकता हूं? A zero to one, one into one to two into two to three into three to four. POC का फुल फॉर्म है प्रिंसिपल ऑफ कंसिस्टेंसी। पीओसी का जो फुल फॉर्म है that is principle of consistency. ठीक है ना? अब ध्यान देना, ध्यान देना, ठीक है, ये तो ठीक है। अब हम लोग आते हैं डिस्काउंट रिलेटेड टर्म्स में। उसके लिए हम लोग सबसे पहले एक टर्म समझेंगे जिसका नाम है ZCB। हेडिंग लगाना, zero-coupon bond. ठीक है, ध्यान से सुनना। मैंने अपना नया दिल्ली वाला सेंटर चालू किया है, तो मेरे को लगता है gestation period should be two years. तुम लोग सब अच्छे से पढ़ेगा, तुम लोग का रिजल्ट आएगा, तुम लोग अपना दोस्त लोग को बोलेगा, तुम लोग को अच्छा लगेगा, नेक्स्ट टाइम और स्टूडेंट्स आएंगे। ऐसे करके दो साल मैं गेस्टेशन पीरियड मान के चल रहा हूँ। मैं पूरा प्रोजेक्ट का कॉस्ट समझता हूँ एक करोड़, ठीक है। मान लेते हैं रेगुलर मार्केट में ब्याज का रेट चल रहा है दस परसेंट, तो साल का कितना ब्याज बनेगा? तुम लोग कंफ्यूज मत होया करो, ध्यान देके क्लास में पढ़ो। अगर ध्यान देके दो घंटा भी पढ़ा तो भी काफी है, बिना ध्यान दिए दस बारह कितना घंटा पढ़ा तो कोई मतलब नहीं है। ध्यान दो, क्लास में हो तो यहाँ देखो, ये मत सोचो घर जाके आज ये पढ़ना है, नहीं नहीं, माइंड इधर आओ, मूवी कब जाएंगे, फोन आ रहा है, नहीं, क्लास में है मतलब क्लास, बाकी सब बकवास। अभी अभी कुछ मत सोचो, खाली क्लास को एंजॉय करो बस। एक करोड़ का दस परसेंट के हिसाब से कितना ब्याज बनेगा? दो साल का गेस्टेशन पीरियड है तो कितना ब्याज देना पड़ेगा? बीस लाख, बीस लाख का ब्याज देना पड़ेगा ना। बट मैं बोलता हूं मेरे पास उतना पैसा नहीं है अभी, मेरे को दो साल उतना खर्चा नहीं करने का है। तो उस केस में मैं क्या करूंगा, ध्यान से सुनो। मैं क्या बोलता हूं, आज मेरे को एक करोड़ रुपया दे दो, हम मान लेते तीन साल बाद, तीन साल के बाद में हम वन पॉइंट फोर करोड़ दे देगा।
ठीक है, ऐसा सोचो। तो मतलब इसका मतलब क्या है, मैं बोला मैं बीच में ब्याज नहीं दूंगा, मैं एक संग आपको क्या दूंगा, 40 लाख का बेनिफिट दूंगा। ठीक है, मतलब मेरा जो बॉन्ड होगा उसमें लिखा रहेगा 3 साल के बाद में जिसके पास में ये बॉन्ड होगा उसको हम 1.4 करोड़ देंगे, और ये बॉन्ड आज मैं 1 करोड़ में देता हूं, ले लो। नहीं समझा क्या? Bond is what? Bond is a piece of paper, bond is a agreement between two persons, एक जो ले रहा है और एक जो दे रहा है, उसमें सारा डिटेल्स लिखा होगा कि भाई जिसके पास में ये बॉन्ड होगा उसको मैं 1.4 करोड़ दूंगा, कब दूंगा, 3 साल बाद इस डेट को दूंगा। आज ये बॉन्ड का मार्केट वैल्यू कितना है, 1 करोड़। इसको बोलते हैं डीप डिस्काउंट बॉन्ड। ये कंपनी तब इश्यू करता है जब कंपनी को अपना रनिंग एक्सपेंसेस में कट डाउन करना होता है। Now why the term zero coupon? Coupon means regular interest payment. पहले क्या होता था, डोमिनोज का एक पैम्पलेट आता था, उसमें नीचे कूपन लगा हुआ होता था कि आप इसको फाड़ के अगर दिखाएंगे काउंटर में तो नेक्स्ट टाइम आपको 10% का डिस्काउंट मिलेगा। तो वही कूपन क्या होता है ना, ये जो बॉन्ड होता है इसके नीचे में ऐसे कूपन लगा हुआ होता था। तो 5 साल का मान लो बॉन्ड है, नॉर्मल इंटरेस्ट पेइंग बॉन्ड है। इंटरेस्ट कल हमने कैश फ्लो देखे थे ना, तो याद नहीं आ रहा होगा तुम लोगों को, मैं याद दिलाता हूँ। कल अपने क्या कैश फ्लो देखे थे, जीरो। मुकेश का मैंने एग्जांपल लिया था, ये मान लो नॉर्मल इंटरेस्ट पेइंग बॉन्ड है, यहां मैंने कंपनी को दिया 1000, 8% के हिसाब से कंपनी देगा 80, 80, 80, 80, और यहां कितना देगा 1080। तो ये जो रेगुलर जो इंटरेस्ट पेमेंट है इसको हम लोग रेगुलर कूपन पेमेंट बोलते हैं। पहले क्या होता था, फिजिकल में एक बॉन्ड आता था, नीचे में कूपन लगा हुआ होता था, कूपन फाड़ो कंपनी को दो, कंपनी 80 का ब्याज देगा, कूपन फाड़ो कंपनी को दो, कंपनी 80 का ब्याज देगा। आज तो सब डायरेक्टली बैंक अकाउंट में क्रेडिट होता है, चाहे वो डिविडेंड हो चाहे वो इंटरेस्ट हो, समझ रहे हैं ना। तो वो लेगेसी से वो टर्म चलते हुए आ रहा है, कूपन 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 कूपन, समझा। और एक ऐसा चीज जिसमें कूपन जीरो है, मतलब रेगुलर इंटरेस्ट पेमेंट नहीं है, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, zero-coupon bond. बहुत सिंपल है यार, बहुत सिंपल है, ठीक है ना। तो एक ऐसा चीज लिखो मत, कुछ लिखने का नहीं है, सब सब याद हो जाएगा, तो कुछ लिखने का नहीं है, ठीक है। एक ऐसा बॉन्ड जिसमें इंटरेस्ट पेमेंट क्या है, रेगुलर इंटरेस्ट पेमेंट जीरो है, इंटरेस्ट तो पे हो ही रहा है, एक संग पेमेंट हो रहा है। कितने का इंटरेस्ट पेमेंट हो रहा है, 40 लाख का, 40 लाख का एक संग पेमेंट हो रहा है, इंटरेस्ट तो पेमेंट हो ही रहा है ना, बट रेगुलर नहीं हो रहा है, रेगुलर नहीं हो रहा है, एक बार में होगा, ठीक है ना। इसको डीप डिस्काउंट बॉन्ड बोलते हैं, ठीक है। तो अब यहां पर देखो, सबसे पहले हम लोग जो पढ़ेंगे वो हम लोग पढ़ेंगे सिंपल डिस्काउंट। सबसे पहले जो हम लोग पढ़ेंगे, हाँ बोल बेटा,
डिस्प्ले को रिस्क फैक्टर और बढ़ गया ना for the person that is paying. तो why is interest discounted instead मतलब कि तीन साल के लिए मैं चालीस लाख दे रहा हूँ, तीन साल के लिए से साठ लाख बनता है, राइट?
साठ लाख कैसे बनेगा? एक करोड़ एक करोड़ का दस परसेंट के हिसाब से दस दस दस, तीस बना ना। और मैंने वो हल्का कंपाउंडिंग का इम्पैक्ट लिया है, तब जाके मैंने चालीस बोला। ये रैंडम फिगर्स हैं, ठीक है ना? Risk factor depends on the company credibility. आज अगर आईटीसी जैसी कंपनी है जो सिगरेट बनाती है, लोग अपना माँ बाप, गर्लफ्रेंड, भाई बहन किसी को भी छोड़ देगा, लेकिन सिगरेट नहीं छोड़ेगा। लगाओ पैसा आईटीसी में। सच है भाई, सच है। कभी भी कोई भी कॉलेज का सीनियर बोले लेगा एक पफ, कभी मत लेना। I have been a victim of that, कभी मत लेना। कभी भी कोई भी चीज का नशा करना, सिगरेट का नशा कभी मत करना। It's very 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 bad, ठीक है ना? तुमको पता ही नहीं चलेगा कब तुम दिन का एक दो तीन, पहले तुम दूसरा, फॉर एग्जाम्पल ये नॉर्थ कैंपस है तो तुम साउथ कैंपस में जाके पिएगा, पेरेंट्स का इतना डर रहता है, ठीक है। फिर तुम क्या करेगा, हल्का दो गली छोड़ के, फिर घर के नीचे, फिर घर का बाथरूम में, दिस इज द स्टेज. तो कभी सिगरेट मत पीना, ठीक है। तो बेसिकली बहुत गंदा नशा है। तो अब वो सब तो छोड़ो, ठीक है, वो सब तो मैं बातें करते रहूंगा वो सब, ठीक है। तो अभी बात हो रहा है यहाँ पर सिंपल डिस्काउंट का, ठीक है। सिंपल डिस्काउंट का, सिंपल डिस्काउंट का मतलब क्या है? कमर्शियल रेट ऑफ डिस्काउंट। अब हम लोग को फोकस करना है प्रेजेंट वैल्यू पे। देखो बड़ा क्या होगा, अक्यूमुलेटेड वैल्यू ना प्रेजेंट वैल्यू? जल्दी जल्दी बताओ। अक्यूमुलेटेड वैल्यू बड़ा होगा तो कल जो प्लस हो रहा था आज क्या होगा, माइनस, तो वन माइनस एनडी। सिंपल मतलब क्या, एन नीचे, कंपाउंड मतलब क्या, एन पावर में। सिंस अभी हम लोग टान रहे हैं, टान देखो पूरा जो CM1 है एक्चुअल मैथ है, उसमें दो चीज होगा, एक सम ऑफ मनी जो फ्यूचर में है उसको टान के प्रेजेंट में लाना, और एक सम ऑफ मनी जो प्रेजेंट में है उसको फ्यूचर में लेके जाना। तो जब टान रहे हैं दिस इज डिस्काउंटिंग, जब फ्यूचर में लेके जा रहे हैं दिस इज कंपाउंडिंग। CM1 में सिर्फ इतना ही पढ़ेंगे और कुछ नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। एक सम ऑफ मनी जो आज खड़ा है उसको फ्यूचर में लेके जाना कंपाउंडिंग, फ्यूचर से टान के प्रेजेंट में लाना डिस्काउंटिंग। इट्स वेरी सिंपल, ठीक है। तो present value what, accumulated value one minus ND, is it clear? ठीक है। अब देखो एक छोटा सा एग्जांपल दिखाता हूं तुम लोग को। मान लेते हैं अक्यूमुलेटेड वैल्यू है टेन थाउजेंड का, ठीक है, एन है तुम्हारा फाइव, डी है तुम्हारा पांच परसेंट का, ठीक है। तो तुम क्या फॉर्मूला लगाएगा, ten thousand one minus point zero five into five, तो क्या आ रहा है बताओ, साढ़े सात हजार का आ रहा है। इसका मतलब क्या है, आज जो कंपनी को साढ़े सात हजार रुपए देगा, कंपनी उसको पांच साल के बाद में कितना देगा, दस हजार। तुमको बनता है तो लो, नहीं तो मत लो, समझा? तो इससे क्या हुआ, कंपनी ब्याज तो दे ही रहा है। सर अभी तो आप डिस्काउंट का बात किया, अरे कंपनी ब्याज तो दे ही रहा है ना, कंपनी ब्याज तो दे ही रहा है ढाई हजार रुपया, बट वो एक बार में दे रहा है। कब दे रहा है, पांच साल बाद। क्योंकि कंपनी को ये लगता है पांच साल इज अ गुड पीरियड जिसमें company cash flows will turn huge and profitable, तब कंपनी एक बार में ब्याज चुकाने के काबिल है, ठीक है। तो सिंपल डिस्काउंट ये है, ठीक है। नेक्स्ट, Yes, zero coupon bond is deep discount bond, yes. तो जब रेगुलर इंटरेस्ट पेमेंट होगा उसको बोलेंगे कूपन पेइंग बॉन्ड, ठीक है। जब कोई रेगुलर इंटरेस्ट पेमेंट नहीं होगा, एक बार में होगा, उसको बोलेंगे zero-coupon bond, ठीक है। कल मैंने आपको बताया था ना फेस वैल्यू, हाँ, बॉन्ड पे जो लिखा रहेगा ना, जैसे bond is a loan agreement, उस पे जो लिखा रहेगा that is the face value of the bond, जिसपे इंटरेस्ट एक्चुअल में कैलकुलेट होता है। But the face value need not be the market value. Bond का फेस वैल्यू है 1000, ठीक है ना, जिसपे इंटरेस्ट कैलकुलेट होता है, बट मार्केट में हो सकता है वो बॉन्ड 900 पे ट्रेड हो रहा हो, ठीक है। नेक्स्ट हेडिंग लगाना, कंपाउंड डिस्काउंट, जिसको हम लोग बोलते हैं effective rate of discount. So present value is 1 minus D whole to the power n. अब n पावर में चला जाएगा, इसको बोलते हैं कंपाउंड डिस्काउंट, ठीक है। सेम एग्जांपल अगर हम लोग लेंगे तो अब हम लोग क्या बनाएँगे, 10,000 1 minus 0.05 to the power 5। Please calculate करो, ये कैलकुलेटर से पॉसिबल है। फटाफट से चैट बॉक्स पे आंसर बताइए कितना आ रहा है। हाँ हाँ, sorry sorry, effective rate of discount का फॉर्मूला में क्या बनाएँगे, present value is accumulated value 1 minus D to the power n. I missed accumulated value. 7737 सबका आंसर आ चुका है। सर कितना डेसिमल प्लेस तक लिखना है? 5 से 6 डेसिमल प्लेस तक लिखना है। सर क्यों इतना? तुम कंपनी में डील करेगा जहाँ पर बात होगा हजारों करोड़ का, हजार दो हजार करोड़ ऐसे होगा, तो उस कंपनी में अगर तुम point zero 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 one percent का भी गलती कर दिया तो सोचो कितना बड़ा फिगर आ गया। अगर उतना भी तुमको मिल जाए तो तुमको काम करने का दरकार ही नहीं पड़ेगा जीवन भर, ठीक है ना। सो ये चीज है कंपाउंड डिस्काउंट। अब देखो जैसे हम लोग पढ़े accumulation factor, वैसे ही अब हम लोग पढ़ेंगे discounting factor के बारे में। सो discounting factor का जो नोटेशन है V zero comma N, V zero comma N, इसका मतलब क्या है? Discounting factor from time N to time zero, time N से टाइम जीरो पे लेके आ रहे हैं, ठीक है। अब जैसे मान लो 200 था accumulated value and present value जो है वो है 50, तो किससे मल्टीप्लाई करेंगे तो 50 आएगा? हाँ, 0.25 से, ठीक है, 0.25 से। मान लो 10 साल का पीरियड है तो V zero to ten के मेरा क्या हो जाएगा, 0.25। इसका मतलब पता है क्या है, टाइम 10 पे अगर एक रुपया चाहिए ना तो आज कितना लगाना पड़ेगा, 0.25। बहुत सिंपल है। टाइम 10 पे अगर एक रुपया चाहिए तो आज कितना लगाना पड़ेगा, 0.25। टाना टूनी नहीं समझ में आएगा तो नहीं होगा भाई, टाना टूनी समझना पड़ेगा, ठीक है। कॉपी कर लो यहां तक, हेडिंग लगाओ। अच्छा यहाँ पर ऐसे दुर्गा पूजा बोल के होता है क्या, मतलब तो तुम लोग का छुट्टी जैसे कब रहता है, जैसे पूजा का ऐसे दशहरा वाले दिन कुछ फेस्टिवल होता है क्या? अच्छा, और उसके पहले you all are free right? जैसे फॉर एग्जाम्पल नवमी अष्टमी छुट्टी नहीं होता है, दैट्स नॉर्मल। हाँ
अभी श्योर नहीं है।
ओके ठीक है। देखो अब जैसे हेडिंग लगाना, हेडिंग लगाना golden rule. So golden rule क्या बोलता है CM1 का? बेटा आपको लास्ट में समझ में आ रहा है? हाँ, कुछ भी नहीं समझा तो प्लीज बोलना, पैसा आपने भी दिया है, ठीक है। So present value into accumulation factor is accumulated value, ठीक है। तो accumulation factor क्या है? एवी बाय पीवी। मैं बोलता हूं accumulated value into discounting factor is present value, ठीक है। अब एक बात बताओ, यहां से मैंने accumulation factor निकाला which is AV by PV, यहां से मैं अगर discounting factor निकालता हूं वो क्या हो जाएगा, पीवी बाय एवी, ठीक है। अब एक काम करते हैं, AV into DF is what, PV, and AV by AF is what, PV. तो दोनों पीवी पीवी को इक्वेट कर दो, दोनों पीवी पीवी को इक्वेट कर दो तो क्या बनेगा? ऐ सोएगा नहीं कोई। AV by AF is equal to AV into DF. तो AV AV cut, AV AV cut, तो क्या आएगा बताइए?
हाँ जल्दी बोलो। DF is what? One by AF. Yes और नो? हाँ कि ना? ठीक है, तो this is the golden rule कि discounting factor is equal to one by, अरे बोलते ही नहीं हो यार, discounting factor is what? One by, तो there is a inverse relationship between discounting factor and accumulation factor. There is an inverse relationship between discounting factor and accumulation factor. ठीक है, यहाँ तक पहले कॉपी कर लो। बहुत simple है बेटा, मैं दोबारा से रिपीट कर देता हूँ। वेदांत लादा का एक क्वेश्चन है। मैंने बोला PV into AF is AV, AV into DF is PV। फिर मैंने क्या किया, दोनों तरफ पीवी को एक, एक तरफ ले आया। जैसे ये वाला एएफ को यहाँ ले जाओ और यहाँ पर तो पीवी है ही। So this thing is equal to what? This thing AV by AF, AV by AF is what? AV into DF. तो एवी एवी हो जाएगा कट, तो क्या बनेगा? Discounting factor is equal to one by accumulation factor. हाँ या ना? ठीक है, चलो अब एक छोटा सा हम लोग टेबल बनाएंगे, समरी टेबल बनाएंगे Time Value of Money का। ठीक है, समरी में हम लोग यहाँ पर लिखेंगे टाइप, ठीक है, यहाँ पर हम लोग लिखेंगे accumulation factor और यहाँ पर हम लोग लिखेंगे discounting factor. तो सबसे पहले हम लोग का आएगा simple interest. तो accumulation factor, एक बार इधर आना मेरे साथ साथ, एक बार इधर आना, मैं एक बताऊंगा बाकी सब तुम बताएगा, ठीक है ना। एक बात बताएं, सोच अगर हम नहीं दिला पाया ना तो फिर कोई फायदा नहीं है पढ़ के। सोच नहीं आना, सोच आना चाहिए, सोच आना चाहिए, ठीक है। अभी देखो, अभी जस्ट पढ़े, PV into AF is what? PV into AF is what? PV into AF is what? AV. PV into AF is AV, ठीक है। ध्यान देना, ध्यान देना, PV into AF is what? AV. तो simple interest में एएफ क्या है? One plus NI, one plus NI है ना, बस, ठीक है, वन प्लस एनआई। तो अभी पढ़ा discounting factor is one by accumulation factor, तो one plus NI to the power minus one. Compound interest के केस में, compound interest के केस में one plus I to the power N, one plus I to the power minus N. Simple discount के केस में पहले discounting factor में आएगा, पहले discounting factor में आएगा, क्या आएगा? वन माइनस एनडी, यहां आएगा one minus ND to the power minus one. Compound discount के केस में, कंपाउंड डिस्काउंट के केस में जल्दी जल्दी बताओ, बोलो, one minus D to the power N, one minus D to the power minus N. Sorry, हाँ उल्टा लिख दिया मैंने भूल से, सॉरी। ठीक है, बोलो हाँ या ना।
ठीक है, अब ध्यान देना, ध्यान दीजिएगा। अब पूरा क्रक्स बता दे रहा हूं CM1 का, ठीक है, ध्यान देना सब लोग, इधर ध्यान देगा बोर्ड पे एकदम। ये टाइमलाइन है, ये जीरो है और ये वन है। नीचे में टाइम प्लॉट करेंगे, ऊपर में कैश फ्लो प्लॉट करेंगे, ठीक है। यहां पर एक हजार का आउटफ्लो है, ठीक है, दस परसेंट ब्याज का रेट है, तो एक साल के बाद में कितना बनेगा? हाँ, ग्यारह सौ बनेगा, ठीक है। एक बात बताओ, हजार से ग्यारह सौ पे कैसे पहुंचा? किससे मल्टीप्लाई किया? पॉइंट वन से मल्टीप्लाई करने से तो सौ आएगा मैम, ग्यारह सौ तो नहीं आएगा। क्या चीज से मल्टीप्लाई किया, मेरे को वो चीज जानना है। accumulation factor को मारो गोली, वो तो बस खाली इसलिए लिखवाए हैं कि बाकी कोचिंग सेंटर जब कॉपी देखेगा तो बोलेगा हाँ तुम लोग यहाँ पर भी लिखवाता है, तुम लोग को ऐसा फील नहीं आना चाहिए कि सर कुछ छुटवा दिए, वो तो ऐसे ही लिखवाए हैं। अब आओ मेन मुद्दा का बात पे, हजार का ग्यारह सौ कैसे बना, क्या चीज से मल्टीप्लाई किया? वन पॉइंट वन में कोई जानना है ये वन पॉइंट वन क्या है? One plus interest rate, basically one point one को अगर simple टर्म्स में बोले कि मेरा पैसा कितना गुना हो गया, जब आगे लेके जाएगा पैसा को तो क्या करेगा, मल्टीप्लाई करेगा फैक्टर से। वन पॉइंट वन वो जरिया है जिससे पैसा एक साल आगे जाता है। simple टर्म्स में समझो, वन पॉइंट वन वो जरिया है जिससे पैसा एक साल आगे जाता है। तो एक बात बताना, वन पॉइंट वन का स्क्वायर क्या है? टोन में बोलो, टोन में बोलो, पोएट्री चालू करो। वन पॉइंट वन क्या है? वन पॉइंट वन वो जरिया है जिससे पैसा एक साल आगे जाता है। तो वन पॉइंट वन का स्क्वायर क्या है? वो जरिया है जिससे पैसा दो साल आगे जाता है। वन पॉइंट वन का क्यूब क्या है? वो जरिया है जिससे पैसा तीन साल आगे जाएगा। One point one to the power ten क्या है? जिससे पैसा दस साल आगे जाएगा। ये चीज समझ में आ रहा है? अब मेरा बात ध्यान सुनना, ये तो पैसा को आगे लेके जाने का बात हुआ, अब पीछे लेके आओ, अब पीछे लेके आओ। मान लो यहाँ पर न-, ये ग्यारह सौ है और ये हजार है, तो ग्यारह सौ से हजार पे कैसे पहुंचेगा? ग्यारह सौ से हजार पे कैसे पहुंचेगा? सोचो, दिमाग लगाओ। ग्यारह सौ दे दिए, हम बोले ग्यारह सौ दे दिए, हजार पे पहुंचो, कैसे पहुंचेगा भाई? ये आंसर तो कर दे, ग्यारह सौ से हजार पे कैसे पहुंचेगा? बहुत लोग बोलेंगे सौ माइनस कर दीजिए तो आ जाएगा, बट सौ माइनस नहीं करेंगे। दूसरा तरीका क्या है? वन, नहीं नहीं, कुछ ये सब मेरे को कुछ समझ में नहीं आ रहा, डिस्काउंट कुछ नहीं समझ में आ रहा है। ग्यारह सौ से हजार पे कैसे पहुंचेंगे? डिवाइड करेंगे किससे?
किससे करेंगे डिवाइड, सिर्फ ये बताओ। 1.1 से डिवाइड होगा? अब आओ इधर आओ, मैं बोला 1100 है यहाँ पर, यहाँ 1000 है, ठीक है। मैं बोला डिवाइड करेंगे 1.1 से, तो जब पैसा को आगे लेके जा रहे हैं ना तो मल्टीप्लाई कर रहे हैं 1.1 से, और जब पैसा को पीछे लेके आ रहे हैं तो डिवाइड कर रहे हैं 1.1 से। दो ही चीज जीवन में याद रखना, एग्जाम में कभी भी भटक जाओ, कभी भी कोई क्वेश्चन का आंसर नहीं आए तो सिर्फ यही चीज याद रखना, आगे लेके जा रहे हैं मतलब मल्टीप्लाई, पीछे लेके आ रहे हैं मतलब डिवाइड, और कुछ नहीं याद रखना भाई, और कुछ भी नहीं याद रखना है। पैसा को आगे लेके जा रहे हैं मतलब मल्टीप्लाई, पीछे लेके आ रहे हैं मतलब डिवाइड, simple है। अब घर में अगर पापा बोले कि 5 साल बाद, एक चीज थोड़ा सी बता रहे, ठीक है, कोई एफडी का कैलकुलेशन हो गया, फिर म्यूचुअल फंड का कैलकुलेशन हो गया, शेयर का कैलकुलेशन हो गया, पापा तुमको बोल रहे हैं आज हम 1 लाख रुपए लगा रहे हैं शेयर में, ठीक है, एवरेज में लोग बोलता है 15% का रिटर्न है, बताओ तो 10 साल बाद कितना हो जाएगा? पापा पूछ ही सकते हैं ना, पापा पूछ सकते हैं, कल तक तो नहीं बता सकता था, आज तो बता सकता है। पापा बोले बेटा 1 लाख रुपए लगाना है शेयर मार्केट में, निफ्टी पे लगा रहे हैं, ठीक है, 15% का एवरेज में रिटर्न आता है, 10 साल बाद पैसा कितना हो जाएगा बताओ। तो तुम पापा को समझाएगा, बोलेगा पापा एक साल पैसा आगे जाता है तो क्या फैक्टर से मल्टीप्लाई होता है, 1.15, क्योंकि 15% का रिटर्न है ना। पापा पैसा अगर एक साल आगे जाएगा तो क्या होगा, इंटू 1.15, दो साल आगे जाएगा तो क्या होगा, इंटू 1.15 का स्क्वायर, 3 साल 1.15 का क्यूब, तो 10 साल 1.15 टू द पावर 10। निकालो कितना आ रहा है, निकालो कितना आ रहा है, कितना बन जाएगा पापा का पैसा 10 साल बाद, जल्दी जल्दी बताओ। 404555 बनेगा क्या? Something more than, something more than 4 lakh, something more than 4 lakh. और एक्चुअल में अगर कभी पापा घर में बोले कि लाख रुपए बेटा कहाँ लगाए, तो बोलना पापा निफ्टी पे पैसा लगाइए, तो 10 साल में पैसा कितना गुना हो गया, 4 गुना। This is the power of compounding, this is the power of compounding. Compounding में रिटर्न समझ में आता है 10 साल के बाद, समझा? यही चीज एक बार बता रहे हैं, यही चीज 10 साल और तो क्या हो जाएगा पैसा, 10 साल और मान लो पापा 20 साल बोलते हैं, 20 साल तो कितना हो जाएगा पैसा? अरे भाई तुम लोग, तुम लोग, तुम लोग, तुम लोग पैसा रुपया समझता ही नहीं है, तुम लोग को सिंपली बोलना चाहिए था 4 गुना। क्या यार एक घंटा से एक ही चीज करते जा रहे हैं। जब पहला 10 साल में पैसा 4 गुना हो गया तो दूसरा भी 10 साल में तो वैसे 4 गुना ही होगा 15% के हिसाब से, तो 4 लाख का 4 गुना कितना हुआ, 16 गुना। simple है यार, क्या जब पहला दस साल में पैसा चार गुना हुआ तो दूसरा दस साल में भी तो पैसा चार गुना ही होगा ना मेरा भाई। तो कितना हुआ चार का? सोलह। पापा बोले तीस साल के लिए पैसा लगाना है। सिक्सटी फोर टाइम्स, माने तीस साल में लाख रुपए का चौसठ लाख बनेगा, सिक्सटी फोर लैक्स। समझता है बात इसको इसको बोलते हैं पावर ऑफ कंपाउंडिंग। ठीक है, तो पावर ऑफ कंपाउंडिंग खाली पैसा में नहीं, लाइफ में भी लगाओ। ठीक है, एक बात बता रहे हैं, पंद्रह दिन पढ़ाई छोड़ा, फिर पंद्रह दिन पढ़ा, फिर छोड़ा, वैसे नहीं, हर दिन दो घंटा पढ़ेगा ना, वो कंसिस्टेंसी वाला जो बात है उसी से आएगा वो चीज। ठीक है, ये ये बेसिकली लाइफ में कभी भी ना एक बात याद रखना, मैं बता रहा हूँ, जैसे देखो ऐसा है ना, होता क्या है कि तुमको लग रहा है कि लाइफ ऐसा जाता है, बट ये ऐसा जाता नहीं है। तुमको स्टार्टिंग में जब तुम चालू करेगा ना, तुम यहाँ इस पॉइंट पे पहुंचता है जब तुमको लगता है कि तुमको बहुत कुछ आता है, फिर तुमको धीरे धीरे जब तुम एक्चुअल में जानने लगेगा तुम यहाँ आएगा, फिर तुमको लगेगा कुछ भी नहीं होगा, यहीं पर रहेगा, तुम यहीं पर ऐसे ऐसे घूमेगा थोड़ा दिन, यहीं पर घूमेगा घूमेगा, फिर यहां से तुम्हारा यहाँ जाएगा, ये कितना ऊपर जा सकता है तुमको आइडिया नहीं है। ठीक है, तो ये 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 भी जरूरी है लाइफ में, ये भी जरूरी है। अगर ये नहीं होता तो ये नहीं होता, ये नहीं होता तो ये नहीं होता। ठीक है, ये बहुत यहाँ पर स्विगली है, ये इतना इजी नहीं है ये, क्योंकि देख एग्जाम में क्या होता है ना, सौ में नाइनटी आया तो एक मेजर है, बट लाइफ में there is no measure. Like how will you measure you are successful और not? You you think you are successful by seeing your friends performance, your relatives performance, what are they doing? If for example if they are doing something very odd course जिसमें उतना फ्यूचर नहीं है या फिर कुछ भी, तुमको लगेगा छोड़ना है, बेकार है। That is your measure, but it, you you need to just go on and every day you need to show up. भाई बुखार है, को नहीं मन कर रहा है, पढ़ना पड़ेगा, बुखार है पढ़ना पड़ेगा, सर्दी है पढ़ना पड़ेगा, बीमारी है पढ़ना पड़ेगा, एग्जाम है पढ़ना पड़ेगा। तो you need to show up every day, it's very simple. ठीक है, तो ये वाला चीज समझ में आया? अब देखो ये जो फैक्टर वाला जो चीज है ना, वी जो होता है वो वन ईयर का discounting factor होता है। ठीक है, तो discounting factor is what, one by accumulation factor. अब तुम चाहे simple interest मानो चाहे तुम compound interest मानो, एक साल के लिए अगर एन को वन पकड़ता है, माने अगर एक साल का पीरियड मान रहे तो एन तो वन हो गया। अब तुम या तो वन प्लस एन आई कर ले या फिर one plus I to the power N कर ले, दोनों ही केस में एक साल का accumulation factor कितना आएगा, one plus I. Simple discount के केस में देखो वन माइनस एन डी है और one minus D to the power N है, तो मैं इनके जगह में वन डालो तो दोनों ही केस में क्या आएगा, one minus D. So one minus D क्या है, वन ईयर का discounting factor, and one plus I क्या है, वन ईयर का accumulation factor. समझ रहे हैं? इसको अगर फ्रेश में करे तो, इसको अगर फ्रेश में करे इसी चीज को तो ध्यान से देखना, मैं बोला one year मैं बोला one year discounting factor is what? V, छोटा वी, छोटा वी, ठीक है। One year accumulation factor is what? One plus I. तो हम लोग पढ़े हैं ना, DF is what? One by AF, मतलब वी जो है वो क्या हो जाएगा? One by one plus I. Sir आप तो घुमा रहे हैं, आप अभी तो यही तो बोले कि जब पीछे लेके आएँगे मतलब क्या, पीछे लेके आएँगे मतलब क्या, डिस्काउंट, तो वही तो किए थे अपने। डिवाइड किससे किए थे? 1.1 से। 1.1 क्या है? 1 प्लस आई। 1.1 क्या है? 1 प्लस आई है ना, 1 बाय 1 प्लस आई। तो एक साल अगर पुल बैक कर रहे हैं तो वही तो कर रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं फैक्टर से। दो साल पुल बैक कर रहे हैं तो दो बार डिवाइड, तीन साल पुल बैक कर रहे हैं तो तीन बार डिवाइड, ठीक है। पैसा को पाँच साल पुल बैक कर रहे हैं आठ परसेंट में, ध्यान देना, पाँच साल, पाँच साल पैसा को पुल बैक कर रहे हैं आठ परसेंट में, तो क्या है ये? 1.08, 1.08 डॉट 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 कितना टाइम्स? फाइव टाइम्स, simple. क्योंकि पैसा को जब पाँच साल आगे लेके जा रहे हैं तो क्या कर रहा है? Factor into factor into factor into factor into factor. अभी क्या करेगा? One by factor into factor into factor into factor into factor, simple. क्योंकि गोल्डन रूल क्या बोल रहा है? Accumulation factor is equal to one by discounting factor, ठीक है। तो अब देखो एक साल, ए, एक मिनट रुको, एक मिनट रुको, कुछ कॉपी मत करो। एक साल का जो discounting factor है वो ये है, दो साल का क्या है? दो साल का क्या है? दो साल का है, दो साल का है one by one point zero eight into one by one point हो गया। We square है ना, तो इसको तुम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं one by one point zero eight का स्क्वायर, ठीक है। दस साल का होगा तो v to the power ten, पंद्रह साल का होगा तो v to the power fifteen. Pull back करने का जरिया है। पंद्रह साल के बाद में, अब एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन समझ लेना, पंद्रह साल के बाद में एक लाख खड़ा है, पंद्रह साल के बाद में एक लाख खड़ा है, इसका वैल्यू निकाल दो यहाँ पर दस परसेंट के हिसाब से। तो एक मिनट रुको, तुम क्या करेगा? One lakh into V to the power fifteen, तो तुम क्या करेगा? वन लाख, बोलना भाई, चुप क्यों हो गया, बोलना, one point one to the power fifteen, यही करेगा ना। यही अगर आगे लेके जाना होता तो क्या करता? One point one to the power fifteen से मल्टीप्लाई, पीछे लेके आ रहा तो क्या कर रहा है? वन पॉइंट वन डिवाइड। वही तो बोला, पूरा सेम वन में वही तो करना है। आगे लेके जा रहे मतलब क्या? मल्टीप्लाई, पीछे लेके आ रहे मतलब डिवाइड। simple है भाई, एकदम simple है, ठीक है ना। हाँ, simple डिस्काउंट क्या था?
मैंने बताया ना डिस्काउंटिंग भी वन माइनस डी होगा, चाहे तुम simple मानो चाहे कंपाउंड मानो, एक साल का वन माइनस डी होगा। वी क्या है, छोटा वी क्या है, अभी तो बताया यार, छोटा वी क्या है, एक साल का discounting factor है, और एक साल का discounting factor चाहे simple हो चाहे कंपाउंड हो वन माइनस डी। तो अपने यहाँ से क्या करेंगे, डी क्या है मेरा वन माइनस वी, डी क्या है one minus V, which is one minus one by one plus I, which is one plus I minus one by one plus I. Copy करेंगे अला सब लोग, this is I by one plus I. नहीं आ रहा यहाँ पर, एक मिनट को मैं दोबारा कर दे रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। simple डिस्काउंट हो चाहे कंपाउंड डिस्काउंट हो, एक साल का discounting factor है one minus D, and V भी एक साल का discounting factor है, ठीक है। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, D is one minus V, V just अभी हमने किए one by one plus I, so this is one plus I minus one by one plus I, so this is I by one plus I. मतलब अगर आई तुमको दिया हुआ है सात परसेंट तो डी होगा zero point zero seven by one point zero seven. यहां तक कोई भी दिक्कत? हाँ ना, जल्दी जल्दी बोलिए। एसी ऑफ तो नहीं होगा, उसका टेम्परेचर बढ़ा देते हैं, ठीक है। हाँ चलो, रुकना नहीं है, झुकना नहीं है। आओ एग्जाम्पल करो एक तो मेरे साथ साथ, ठीक है। मान लो अक्यूमुलेटेड वैल्यू दे दिया है पांच हजार, ठीक है, एन दे दिया है आठ साल, ठीक है, तुमको simple डिस्काउंट दिया है दो परसेंट का, कंपाउंड डिस्काउंट दिया है तीन परसेंट का, simple interest दिया है चार परसेंट का एंड compound interest दिया है पांच परसेंट का, ठीक है। तुमको प्रेजेंट वैल्यू निकालना है, तो सबसे पहले पीवी वन, जब simple डिस्काउंट के लिए कर रहे हैं, ध्यान देना, अपने सबका accumulation factor और discounting factor कर चुके हैं ना, अपने को कुछ भी नहीं करना है, अपने को simple इक्वेशन बनाना है। जैसे मैं आपको simple डिस्काउंट का बना के दिखाता हूं। So present value is what, Five thousand one minus eight into point zero two. फिर दूसरे वाले में present value is what? Five thousand one minus zero point zero three into, sorry, one minus zero point zero three to the power eight. अब यहाँ पर simple interest के लिए क्या बनाएँगे, ध्यान देना, present value into one plus zero point zero four into eight is what? Five thousand. तो बैलेंसिंग फिगर की तरह प्रेजेंट वैल्यू निकल जाएगा, ठीक है। और चौथा में क्या करेंगे, present value one point zero five to the power eight is what? Five thousand. समझा सर? वन पॉइंट वन, हाँ वन पॉइंट वन वन ईयर का accumulation factor है। If the interest rate is ten percent, if the interest rate is nine percent तो एक साल का फैक्टर बनेगा one point zero nine, if the interest rate is two percent तो एक साल का फैक्टर बनेगा one point zero two. As simple as that. ठीक है, बोलो बेटा। ठीक है, चलो आओ।
CM1 के लिए ना स्टेटिस्टिक्स का दो चैप्टर का नॉलेज चाहिए, रैंडम वेरिएबल और प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन। तो जिसका भी CS1 हमसे नहीं किया हुआ है वो लोग कल से चार बजे आएगा, ठीक है। तो दो घंटा पहले CS1 पढ़ेगा, फिर दो घंटा CS1 पढ़ेगा, माने दो घंटा पहले CS1 और फिर CM1 पढ़ेगा, ठीक है। जिसका कॉलेज प्रॉब्लम है उसको रिकॉर्डिंग दे देंगे, बट जबरदस्ती का कॉलेज प्रॉब्लम मत करना क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कंटिजेंसीज नहीं तो नहीं समझ में आएगा, ठीक है। तो स्टैट्स जब लाइव हो रहा है और मैं करा रहा हूं तो आप लोग मेरे साथ साथ ही खत्म कर लो। बेसिकली जब तक मैं जाऊंगा तो आपका वो स्टैट्स वाला पार्ट भी पूरा अच्छे से कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो रैंडम वेरिएबल का टॉपिक और प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन ये आपको चाहिए होगा, ठीक है ना। तो ये वाला दोनों टॉपिक्स आप कर लो तो Best रहेगा आपके लिए, ठीक है। क्योंकि हाँ कल से ही, आज जैसे ओरिएंटेशन था तो ओरिएंटेशन में आज आपका काम नहीं था इसलिए नहीं बुलाया, कल से है, ठीक है। जैसे बहुत लोग का कॉलेज आपका पांच बीस तक होता है तो they can do it in recording, no problem, ठीक है ना। बट, uh, अभी ये में आप लोग कर लेना, ठीक है। ओके चलो आगे बढ़ते हैं। ये था Time Value of Money, ठीक है, सबको समझ में आया? ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। जैसे जैसे मैं कराते जाऊंगा वैसे वैसे पूरा इंस्टीट्यूट का मैट खोलना और बैक का सारा क्वेश्चन कर लेना, डाउट्स करा दूंगा, ठीक है। एकदम simple है, इंस्टीट्यूट का मैट खोलो और बैक का सारा क्वेश्चन बनाओ, ठीक है। टारगेट मैं यही करूंगा कि पूरा इक्वेशंस और वैल्यू तक पूरा अच्छे से करा दूं, ठीक है। आओ next put the heading interest rates, ठीक है। देखो बैंक में जब हम लोग जाते हैं ना तो बैंक में ना बहुत सारा टाइप का प्रोडक्ट्स फ्लोट होता है, माने सात दिन, चौदह दिन, अट्ठाईस दिन, एक महीना, दो महीना, तीन महीना, छह महीना, दो साल, तीन साल, पांच साल। तो तुमको हर टाइम पीरियड का interest rate या फिर डिस्काउंट रेट निकालना आना चाहिए। आने वाला जो हम लोग आधा घंटा देंगे वो हम लोग Interest Rates को देंगे। मतलब इस टॉपिक का मेन एजेंडा ये है कि हम लोग को कोई भी टाइम पीरियड का interest rate दे दे, हम लोग को कोई भी टाइम पीरियड का interest rate या फिर डिस्काउंट रेट निकालना आना चाहिए, ठीक है ना। तो ध्यान देना, जैसे मान लो आज हम तुम लोग को समझाते हैं, तुम बैंक में गया, तुमको बोला सर तीन परसेंट का ब्याज मिलेगा हाफ ईयर, और एक जन बोला छह परसेंट का ब्याज मिलेगा ईयर। तुम बोला दोनों तो सेम है, कुछ भी दे दो। The answer is no. तीन percent per half year is more than six percent per year. कैसे? देखो हंड्रेड, तो पहला हाफ ईयर क्या होगा हंड्रेड और थ्री, दूसरा हाफ ईयर क्या होगा हंड्रेड थ्री, और फिर थ्री से निकलेगा three, three into zero point, so ये टोटल कितना आ रहा है फटाफट से बताइए। और यहाँ पर साल में एक ही बार कंपाउंडिंग होगा हंड्रेड एंड सिक्स, तो यहाँ पर एक सौ छह आएगा और यहाँ पर कितना आएगा one zero six point zero nine आएगा। अब मेरा बात एकदम ध्यान से सुनना। आज हम लोग को ये तो समझ में आ गया है कि तीन परसेंट पर हाफ ईयर का compounding is not equal to six percent per year का कंपाउंडिंग, क्योंकि तीन परसेंट पर हाफ ईयर में क्या हो रहा है, पहला बार जब कंपाउंडिंग हो रहा है तो एक सौ तीन हो रहा है, दूसरा बार जो हमको ब्याज मिलेगा वो कितना पे मिलेगा, सौ पे ना एक सौ तीन पे, एक सौ तीन पे ब्याज पे ब्याज मिलता है, राइट। तो इसीलिए दोनों सेम नहीं है, ठीक है ना। यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर मेरा फैक्टर क्या बन रहा है वन पॉइंट जीरो थ्री एक हाफ ईयर का, दूसरा हाफ ईयर का फैक्टर बन रहा है वन पॉइंट जीरो थ्री, बट यहाँ पर एक ही फैक्टर बन रहा है वन पॉइंट जीरो सिक्स, तो यहाँ पर एक साल का फैक्टर क्या बन रहा है वन पॉइंट जीरो सिक्स जीरो नाइन। तो अगर मेरे को कोई बोलता है कि तीन परसेंट पर हाफ ईयर है तो इसका मतलब कितना परसेंट पर एनम हुआ, तुम बोलो, सेकंड बेंच, हाँ तुम बोलो, अगर तीन परसेंट पर हाफ ईयर हुआ तो कितना परसेंट पर एनम हुआ, सोच के बोलो। अगर तीन परसेंट पर हाफ ईयर हुआ तो कितना परसेंट पर एनम हुआ, बोलो। अगर तीन परसेंट पर हाफ ईयर हुआ तो कितना परसेंट पर एनम हुआ, सोच के बोलो, ट्राई करो, होगा। simple था, अब मैं सोच बताता हूं कैसे आएगा। सौ रुपया लगाए थे, एक साल बाद एक सौ छह पॉइंट जीरो नाइन हो गया, तो कितना परसेंट का ब्याज बना, six point zero nine percent का ब्याज बना। माइंड को खोलना पड़ेगा भाई, माइंड को खोलना पड़ेगा, घर पे जाके पढ़ना पड़ेगा, घिसना पड़ेगा अपने आप को, रिकॉर्डिंग देख के क्लास में आना पड़ेगा भाई। बहुत simple था। तीन परसेंट का एक हाफ ईयर का फैक्टर क्या बन रहा है वन पॉइंट जीरो थ्री, दो बार का फैक्टर क्या बन रहा है वन पॉइंट जीरो थ्री का। अभी तो मैंने रटाया आप लोग को, एक बार का फैक्टर, दो बार का फैक्टर, तीन बार का, चार बार का, ठीक है। चलो एक और एग्जांपल से ट्राई करते हैं, चलो एक और एग्जांपल से ट्राई करते हैं। एक जगह पे दो परसेंट पर क्वार्टर है और एक जगह पे चार परसेंट पर हाफ ईयर है, ट्राई करते हैं, ठीक है। तो दो परसेंट पर क्वार्टर है, तो सौ रुपया लगाए हैं तो एक क्वार्टर के बाद में क्या हो जाएगा इंटू वन पॉइंट जीरो टू, दो क्वार्टर के बाद में इंटू वन पॉइंट जीरो टू, तीन क्वार्टर के बाद में इंटू वन पॉइंट जीरो टू, चार क्वार्टर के बाद में इंटू वन पॉइंट जीरो टू। तो बताओ कितना होता है। और यहां पर क्या होगा, सौ रुपया लगाए हैं into one point zero four into one point zero four, बताओ कितना होता है।
तो यहाँ पर तो आएगा 108.16 और यहाँ पर कितना आ रहा है? जल्दी जल्दी बताओ। ए तुम कैलकुलेट करो बेटा, क्या है? सत्संग में आए क्या? मूवी देखने आए लग रहा है। 108.24। तुम वापस से बताओ, अगर दो परसेंट पर क्वार्टर का है तो एनुअल रेट ऑफ रिटर्न कितना आ रहा है? अगर दो परसेंट, कोई देखो कोई प्रेशर नहीं है, मम्मी कहती है जितनी भी गलती करनी है सब तैयारी में ही कर लो। दो परसेंट, मेरा बात समझ में आ, मैं बार बार यही चीज स्ट्रेस देके बोल रहा हूं, पहला दस क्लास दिमाग को खुला रखो, सारा टेंशन को बाहर छोड़ के आओ। एक लंबा सांस लो, धीरे धीरे छोड़ो, ठीक है, रिलैक्स हो रहा है। तो अब तुम वापस से बताओ, दो परसेंट पर क्वार्टर का अगर ब्याज है, ठीक है, तो साल में चार बार कंपाउंडिंग होगा, तो एनुअल रेट ऑफ रिटर्न कितना बन रहा है? कितना? नहीं, सौ का कितना हो गया? simple देखना है, सौ का कितना हो गया? One zero eight point two four, तो कितना परसेंट का रिटर्न बन रहा है? Eight point two four percent का, ठीक है। अब वापस से बताओ, तुम ही बताना, चार परसेंट पर हाफ ईयर है, ठीक है ना, तो अगर चार परसेंट पर हाफ ईयर है तो एनुअल में कितना परसेंट का रिटर्न बन रहा है? Eight point one six percent का रिटर्न बन रहा है, ठीक है। चलो एक बार और ट्राई करते हैं, जब तक नहीं आएगा उसको तब तक हम लोग ट्राई करते रहेंगे, ठीक है। चलो आओ, अब हम लोग बोलते हैं वन परसेंट पर मंथ, ठीक है ना, one percent per month and twelve percent per year. तो सबसे पहले इसका करेंगे, ये बहुत इजी है, hundred into one point one two, तो कितना आ रहा है? एक सौ बारह, तो यहाँ बारह परसेंट का रिटर्न बन रहा है, बहुत simple है। यहाँ क्या होगा? सौ, एक महीना बाद क्या होगा? वन पॉइंट जीरो वन, दो महीना बाद one point zero one dot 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 कितना टाइम्स? ट्वेल्व टाइम्स, ठीक है ना। तो अपने क्या करेंगे, hundred into one point zero one to the power twelve, क्योंकि जब पर मंथ बोल रहे हैं तो क्या हो रहा है, मंथली कंपाउंडिंग हो रहा है। एक साल में बारह महीना, तो कितना बार कंपाउंडिंग होगा, जोर से बोलो, तो बोलो कितना आ रहा है, वन वन टू पॉइंट, आपको सब लोग चुप। अब तुम बताओ, अगर वन परसेंट पर मंथ का है तो एनुअल कितना बन रहा है, ट्वेल्व पॉइंट सिक्स एट। हमारा काम सिर्फ इतना ही था, इसी बात के तो पैसे हैं, वरना हम भी तुम्हारे जैसे हैं, ठीक है ना, समझ गया ना। तो ये ट्वेल्व पॉइंट सिक्स एट है। तो अब बताओ आगे से अगर पापा बोलेंगे कि बेटा दो बैंक है, एक बैंक दे रहा है वन परसेंट पर मंथ का ब्याज और दूसरा बैंक दे रहा है बारह परसेंट का ब्याज या फिर साढ़े बारह परसेंट का ब्याज, तो पापा जो तुमको पैसा दिए तो कर्ज तो चुकाएगा ना। वैसे तो माँ बाप का कर्ज किसी भी हालत में कोई जीवन भर नहीं चुका सकता है, लेकिन स्टिल ट्राई तो करेगा ना। तो क्या बोलेगा पापा को? पापा वन परसेंट पर मंथ में जाइए। पापा बोलेंगे कैसे? और ये कैलकुलेशन करके अगर दिखा दिया ना, फिर बस इज्जत नहीं, इज्जतें प्लूरल, ठीक है ना? ये समझा? तो बैंक ऐसे झांसा में लेता है, ठीक है? क्योंकि बैंक कैसे झांसा में लेगा पता है तुमको? तो ब्याज देना है ना बैंक को। तुमको अगर बैंक से लोन लिया है, तुम बोलेगा कि ना एक बार ना परेशान कर दिया कोटक बैंक मेरे को, सच बता रहे हैं। मेरा बैंक में एवरेज में बैलेंस रहता है पांच लाख रुपया, ठीक है, एवरेज। एडमिशन के टाइम पे it is also in eight digits sometimes, मजाक करें, ठीक है। तो नहीं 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 अरे यार ऐसा बात नहीं है, ठीक है। एक्चुअली मैं सेवन बोलने वाला था, भूल से एट निकल गया, ठीक है। अब देखो तो हुआ यूं, मेरे को बोला सर आपको ना प्री अप्रूव लोन है, बहुत बड़ा अमाउंट का वर्किंग कैपिटल का लोन है। तो हमको लगा भाई कुछ बहुत बड़ा लोन होगा, तो दस बारह बार फोन किया, हम बोला हमको लोन नहीं चाहिए, आपको चाहिए तो आप बताइएगा, ठीक है। तो फिर बोला हम उससे पूछ दिए एक दिन, एक दो महीना बाद डेली फोन करा था एक टाइम पे, बोले कितना का लोन? अट्ठाईस हजार। हम बोला आप मेरा बैलेंस देखे हैं, क्यों फोन करा था, जबरदस्ती का मतलब किए जा रहा है, ठीक है। तो वो लोग क्या करेगा पता है, वो लोग तुमको बोलेगा कि सर देखिए वन परसेंट का ब्याज है हमारे यहाँ पर, बड़ा बड़ा बोर्डिंग लगाएगा, वन परसेंट interest rate. अंदर जाओ बैंक के तब समझ में आएगा कि असली झांसा क्या है। समझ गए? ऐसे बोला वन परसेंट, बट वो वन परसेंट क्या है? One percent is not one percent, it's twelve point six eight, ठीक है ना। आगे जाके लोन स्केड्यूल में हम लोग सीखेंगे फ्लैट रेट क्या होता है, वो तो अलग ही है, ठीक है। तो ये है। तो बेसिकली अब देखो एक्चुअल में डिफरेंशिएट कैसे करेंगे, पर मंथ अगर कंपाउंडिंग हो रहा है, पर क्वार्टर हो रहा है, हर दो महीना में हो रहा है, पर एनम हो रहा है, तो इसलिए अलग अलग नोटेशन है। नोटेशन पहले देखो फिर लिखना। आई का मतलब होता है, आई का मतलब होता है annual effective rate of interest. I ऊपर में टू लिख रहे हैं और ऐसे ब्रैकेट दे रहे हैं, आई स्क्वायर नहीं, आई ऊपर में टू लिख रहे हैं और ऐसे डिवाइड बाय टू कर रहे हैं। इसका मतलब है half yearly effective rate of interest. ये आई टू नोटेशन है एंड डिवाइड बाय टू हो रहा है। क्यों हो रहा है सब अभी दस मिनट में समझ में आ जाएगा। Similarly I four by four क्या होगा, जब साल को दो भाग में काट रहे तो क्या मिल रहा है, हाफ ईयर, तो चार भाग में काटेंगे तो क्या मिलेगा, जब बारह भाग में काटेंगे तो क्या मिलेगा, जोर से बोलो, ठीक है। तीन सौ पैंसठ भाग में काटेंगे तो क्या मिलेगा, डेली मिलेगा, हाँ। और अगर 52.18 भाग में काटेंगे तो क्या मिलेगा, ठीक है, पहले इसको कॉपी कर लो। ऊपर। हाँ बोलो ना, हाँ कि ना, हाँ कि ना, बोल ही नहीं रहे तुम लोग यार। ऑनलाइन में एकदम बना हुआ है अट्ठारह लोग, निरंतर बना हुआ है, एक भी जन नहीं छोड़ा है। ठीक है, देखो ये तो ठीक है। हाँ राघव बोलो।
सर ये I fifty two into eighteen weekly जैसे हो गया।
52 इंटू एटीन है वो, 52.18 है वो। 365.25 को डिवाइड करो 7 से, 365.25 डेज एंड 52.18 वीक्स, ठीक है ना।
Okay sir, thank you.
अब मेरा जो एग्जांपल था, ठीक है ना, मेरा जो एग्जांपल था, अब तुम लोग मेरे को बताओगे 2% था पर क्वार्टर, तो मैं क्या बोल सकता हूँ, I four by four is what, 2%, ठीक है ना। तो आई फोर क्या हो जाएगा, 2% इंटू फोर, तो 8% हो रहा है। हाँ, जो हम लोग को आज तक लगते आया था कि अगर 2% हर क्वार्टर का है ना तो सालाना कितना होगा, 2% अगर हर क्वार्टर का है तो सालाना कितना होगा, 8। बट ये क्या है, रफ मेजर या एग्जैक्ट मेजर? रफ मेजर, इसको हम लोग बोलते हैं nominal rate of interest convertible quarterly. Nominal rate of interest convertible quarterly. Convertible क्यों बोल रहे हैं? बिकॉज अगर आई फोर एट परसेंट है तो इसको बहुत इजीली हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं into effective rate of interest. I four क्या है? Annual approximate rate. Annual approximate rate एक टाइप का रफ मेजर है, जबरदस्ती एनुअलाइज किया गया रेट है, ठीक है ना। एनुअल अप्रोक्सीमेट रेट है, जबरदस्ती एनुअलाइज किया गया रेट है, ठीक है ना। बट इसका सिर्फ एक ही काम है कि इसको हम लोग यूज करके डिवाइड करके हम लोग इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट निकाल सकते हैं और फिर उसको हम लोग कैलकुलेशन में, अरे बोलो ना यार, यूज करेंगे।
समझा बात को हम क्या बोल रहे हैं, हाँ या ना? अब अपना जो एग्जाम्पल था वन परसेंट पर मंथ, तो हिसाब से ये क्या बन रहा है, आई ट्वेल्व बाई ट्वेल्व, क्योंकि ये इफेक्टिव है ना, इफेक्टिव मतलब जो हाथ में मिल रहा है, तो ये कितना है, वन परसेंट है, तो आई ट्वेल्व का मतलब क्या हो जाएगा, बारह परसेंट। इसका मतलब क्या है, nominal, nominal rate of interest convertible monthly, nominal rate of interest convertible monthly. क्यों कन्वर्टिबल मंथली लिखा है? अच्छा अब मैं पूरा टोन सेट कर दूं क्या तुम लोग का? अगर वन परसेंट पर मंथ का ब्याज इफेक्टिव मिल रहा है, इसका मतलब सालाना अप्रोक्सीमेटली बारह परसेंट मिल रहा है, बट सालाना इफेक्टिवली ट्वेल्व पॉइंट सिक्स एट मिल रहा है। Done, the topic is done. Sir मैं घर जाऊं? नहीं, टॉपिक खत्म हुआ अभी, क्लास नहीं, ठीक है ना। एक और टोन करते हैं। I two by two is three percent, इसका मतलब क्या है, half yearly effective rate is three percent, annually approximately it's how much, six, but annually effectively it's six point zero nine percent. Is it okay, yes और नो? ठीक है, हाँ, तो समझ में आया। अब आई टू क्या है, I P का मतलब क्या है, nominal rate of interest convertible pthly. Nominal क्या है, नॉमिनल अप्रॉक्स एनुअल रेट है, जिसको जबरदस्ती एनुअलाइज किया गया है, जिसका मेन काम है इफेक्टिव रेट में कन्वर्ट हो जाना। ठीक है, एक बात बता रहे तुमको, तो one plus I two by two क्या है, जो बच्चा बता दिया ना वो पास है CM1, अभी लिख के दे देंगे, साइन कर देंगे। जो बच्चा इसका मतलब बता दिया, one plus I two by two क्या है, वन प्लस आई, मेरे को, मेरे को मेरा वाला टर्म्स में सुनना है, मेरे को मेरा वाला, हम जो सुनना चाहते हैं हमको वो सुनना है। ऑनलाइन में बताएंगे one plus I two by two क्या है, one plus I four by four क्या है, one plus I twelve by twelve, ये सब क्या है, जल्दी जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी बताओ क्या है ये। कुछ नहीं, सब बकवास है। क्या है ये, क्या है ये, क्या है ये, हाँ ये क्या है, ये, ये क्या है, ये क्या है, ये फैक्टर है, वो पास है, मैं लिख के जा रहा हूं। तेरा नाम क्या है? ध्रुव। ये पास है, मैं लिख के जा रहा हूं। ये फैक्टर है भाई, ये फैक्टर है, सामने सामने था। One plus three percent is one point zero three, ये फैक्टर है, पैसा को आगे लेके जाने का फैक्टर है ये भाई, फैक्टर है। अगर one plus I two by two कर रहा हूं तो पैसा कितना आगे जाएगा? आधा साल। One plus I four by four कर रहा हूं तो पैसा कितना आगे जाएगा? एक क्वार्टर। और one plus I twelve by twelve कर रहा हूं तो पैसा कितना आगे जाएगा? एक महीना। ये फैक्टर है भाई, ये फैक्टर है, ठीक है। अब एक बात बताओ, one plus I twelve by twelve whole to the power twelve, ये क्या है? ये क्या है? ये क्या है? ये बारह महीना आगे जाने का फैक्टर है, मतलब एक साल आगे जाने का फैक्टर है। दोबारा से करते हैं, दोबारा से करते हैं, टोन बैठाते हैं, टोन बैठाना बहुत जरूरी है। One plus I two by two का स्क्वायर, ये क्या है? दो आधा साल आगे जाने का फैक्टर है, मतलब एक साल आगे जाने का फैक्टर है। One plus I four by four whole to the power four, चार क्वार्टर आगे जाने का फैक्टर है, मतलब एक साल आगे जाने का फैक्टर है। मैंने स्टार्टिंग में क्या बोला था, इंटरेस्ट रेट का मेन एजेंडा क्या है? क्या है एजेंडा? जल्दी जल्दी बताओ क्या है एजेंडा। कोई भी टाइम पीरियड का इंटरेस्ट रेट दे देगा, हम लोग को कोई भी टाइम पीरियड का इंटरेस्ट रेट निकालना आना चाहिए। आज आ जाएगा ना, आएगा कि नहीं? तो इसका नॉर्मल फॉर्मूला क्या है? One plus I is one plus I P by P whole to the power P. क्या है ये? सिमिलरली सारा चीज डिस्काउंट के लिए भी होगा। एक साल का डिस्काउंटिंग फैक्टर है one minus D, so one minus D P by P whole to the power P. और हम लोग पढ़े हैं कि one plus I is one by one minus D. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब मैं ये भी लिख सकता हूं one plus I P by P whole to the power P is one by one minus D P by P whole to the power P. P P not necessarily same, क्योंकि हम लोग किसको किससे इक्वेट कर रहे हैं? एक साल का accumulation factor को इक्वेट कर रहे हैं वन बाय एक साल का डिस्काउंटिंग फैक्टर से। तो ऐसा जरूरी नहीं है कि ये वाला पी और वो वाला पी सेम होगा। इधर चार है तो उधर दो हो सकता है, इधर दो है तो उधर बारह हो सकता है। इक्वेट किसको किससे कर रहे हैं? एक साल का accumulation factor is equal to one by एक साल का डिस्काउंटिंग फैक्टर, इसको इन दोनों को इक्वेट कर रहे हैं।
कल सब लोग CS1 में आ जाना, ठीक है? और जो लोग CS1 के लिए नहीं आ रहे हैं पंद्रह मिनट पहले आ जाना, फाइव फोर्टी फाइव तक आ जाना एकदम। आओ आओ, एग्जाम्पल लिखो, एग्जाम्पल लिखो। आई दे दिया है सेवन परसेंट, डी क्या होगा बताओ? डी क्या होगा? नहीं, D is the discount rate, V is the discount factor, D is the discount rate. अभी जस्ट कराया मैंने, कॉपी खोल के देखो, थोड़ा रिवाइज करो फटाफट। अभी जस्ट कराया मैंने। वन माइनस डी क्या है? एक साल का डिस्काउंटिंग फैक्टर, एंड एक साल का डिस्काउंटिंग फैक्टर इज व्हाट? बोलो, अभी जस्ट कराया था मैंने। हाँ, वन बाय एक साल का accumulation factor, ये कराया ना मैंने अभी, तो कैसे होगा? One by one point zero seven is what? One minus D, तो डी क्या आएगा? One minus one by one point zero seven, तो one point zero seven minus one by one point zero seven which is zero point zero seven by one point zero seven. कितना आ रहा है जल्दी जल्दी बताइए कैलकुलेटर में, कितना आ रहा है कैलकुलेटर में बताइए। जस्ट अभी कराया ना, D is what? I by one plus I. तो कॉपी को रिवाइज करिएगा क्लास में आते वक्त और क्लास से जाते वक्त, कॉपी को रिवाइज करना बहुत इंपॉर्टेंट है। कॉपी में ही सारा सार है बेटा, कॉपी में ही सारा सार है। आज क्या है? ट्यूसडे वेडनेसडे क्या है आज? ट्यूसडे है ना, ठीक है बस। हम्म, zero point zero six five four. अच्छा तुम लोग सब जो लोग भी एडमिशन लिया है तुम लोग सबको टेबल बुक मिल गया है ना? हाँ, कौन कौन, तुम कब लियो एडमिशन? हाँ तो ठीक है, मतलब, अ, सबको टेबल बुक मिल जाएगा, ठीक है। तो तुम लोग को ट्रैकिंग आईडी मिल जाएगा एक से दो दिन में, तो टेबल बुक सबको मिल जाएगा, ठीक है। हाँ बस ठीक है, ट्रैक करो, दो तीन दिन में आ जाएगा सबका, ठीक है, डोंट वरी। हाँ तो फिर ठीक है। Zero point zero six five four, सबको समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? ठीक है ना, ओके। तो अब ध्यान देना, अब जैसे ये वाला जो है, ध्यान सुनो, ध्यान सुनो, डी निकला, वी क्या आएगा? V one by one point zero seven, one by one plus I होता है ना। वी क्या है? एक साल का, वी क्या है जल्दी बताओ, एक साल का डिस्काउंटिंग फैक्टर, तो one by one point zero seven कितना आ रहा है बताओ?
Zero point nine three nine three four, zero point nine three four five, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब देखो इधर देखो, आई दिया हुआ है सेवन परसेंट, आपको आई टू निकालना है। किसी को भी अगर वॉशरूम जाना है तो वॉशरूम है वहां पर, ठीक है। आई दिया हुआ है सेवन परसेंट, आपको आई टू निकालना है, ठीक है ना। तो आई टू क्या है पहले तो ये बताओ। Nominal rate of interest convertible, हाँ हाफ ईयरली, ठीक है। तो इक्वेशन क्या होगा, one plus I is one plus I two by two का square. So one point zero seven, two इधर आएगा तो हाफ हो जाएगा, minus one whole into two is what, I two. Solve करो इसको, समझा? ये पूरा चीज कैलकुलेटर में एक बार में सॉल्व हो जाएगा। कर भाई कर, बैठने से नहीं होगा, कर। अमेजन से कैलकुलेटर मंगवाया था, वो आया नहीं क्या अभी तक? चेक करते एक बार, कब दिखा रहा है डिलीवरी, एक बार चेक करके बता अभी कितना आ रहा है, जल्दी बताओ। Zero point zero six eight eight क्या वन सिक्स। ध्यान देना, आई फोर निकालना है तो क्या होगा, one point zero seven is equal to what, one plus I four by four whole to the power four, right? तो क्या हो जाएगा, one point zero seven to the power one by four minus one whole into four is what, I four. Solve करके बताओ फटाफट से कितना आ रहा है, फटाफट सॉल्व करके बताइए कितना आ रहा है। Zero point zero six eight two three four क्या, ठीक है। यही मान लो आई ट्वेल्व निकालना है तो one point zero seven is equal to one plus I twelve by twelve whole to the power twelve, तो क्या हो जाएगा one point zero seven to the power one by twelve minus one whole into twelve is what, I twelve. Solve करके बताओ कितना आ रहा है, फटाफट सॉल्व करते चलिए, सॉल्व करते चलिए, कैलकुलेटर वाला पूरा वीडियो देखेंगे।
Excel का बेसिक्स पूरा शिवांगी मैम का देख लो, Excel का बेसिक्स पूरा शिवांगी मैम का देख लो, पूरा लग जाओ, जी जान से पूरा एकदम लग जाओ। हाँ बोल बेटा कितना आ रहा है? Zero point zero six seven eight, zero point zero six seven eight five, zero point zero six seven eight five आ रहा है क्या? ठीक है। डी टू निकालना है, डी टू, अब ध्यान देना, डी टू निकालना है तो इक्वेशन क्या बनाएंगे? एक साल का accumulation factor is equal to one by एक साल का discounting factor. तो one minus D two by two क्या है? आधे साल का discounting factor. One minus D two by two का स्क्वायर क्या हो जाएगा? एक साल का discounting factor. ध्यान देना, तो इसको कैसे सॉल्व कर रहे हैं एक बार ध्यान दो। तो one minus D two by two का square is one point zero seven to the power minus one. So one minus D two by two is what? One point zero seven to the power minus zero point five. ठीक है, हाँ कि ना? So one minus one point zero seven to the power minus zero point five is D two by two. Is it okay? Yes और नो? हाँ या ना? So one minus one point zero seven to the power minus zero point five whole into two is what? D two.
Zero point zero six six five two.
Hmm
Zero point zero six six five two seven.
zero point zero six six. आओ आओ आगे बढ़ो आगे बढ़ो। डी फोर निकालना है तो वन पॉइंट जीरो सेवन हो गया एक साल का accumulation factor. One by one minus D four by four whole to the power four. ठीक है, तो नेक्स्ट स्टेप में अपन क्या करेंगे? One minus D four by four whole to the power four is one point zero seven to the power minus one. ठीक है, तो इसके बाद में क्या हो जाएगा? One minus D four by four, ठीक है, is equal to one point zero seven to the power minus one by four. ठीक है ना? So one minus one point zero seven to the power minus zero point two five, this whole thing into four is D four.
And D four का मतलब क्या है, ध्यान से सुनना। डी फोर का मतलब क्या है? This is what nominal nominal rate of discount nominal rate of discount convertible क्या हो जाएगा, जल्दी बताओ। Convertible quarterly nominal rate of discount convertible quarterly कब आने का बात है? श्योर श्योर है। मेरा वाला अमेजन बिजनेस ठीक है। ठीक है। डी फोर बाई फोर का मतलब क्या होगा बताओ? क्वार्टरली ट्राई करो। Quarterly effective rate of discount ठीक है। Similarly D twelve by twelve क्या हो जाएगा? Half yearly sorry monthly effective rate of discount ठीक है, ये समझ में आया सबको? दूसरा एग्जांपल तो डी ट्वेल्व क्या हो जाएगा? Nominal rate of discount convertible monthly and D twelve by twelve क्या हो जाएगा? Monthly effective rate of discount ठीक है? अच्छा अब मेरे को एक चीज बताओ आप लोग, what is one minus D two by two? Very good, discounting factor for discounting factor for half year. ठीक है, क्लियर हो रहा है सबको? तो इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, V zero to zero point five into V zero point five से वन इज वी जीरो से वन। अरे मैंने एक इक्वेशन लिखा है इसके लिए, इससे रिलेटेड नहीं है, मतलब मैं वही बोल रहा हूँ। तो इसी हिसाब से अगर जाएंगे तो one minus D two by two into one minus D two by two is what? One minus D. Excellent. कैसे ही घुमा लो यार उसको, कैसे ही घुमा लो, बोलो हाँ या ना।
आओ आगे बढ़ो जीवन में। Similarly A zero to one is A zero to zero point two five into A zero point two five से zero point five into A zero point five से zero point seven five into A zero point seven five से वन। ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, one plus I four by four into how many times, four times. Now this will be what, one plus I. एक ही बात है ना बाबू, चार बार मल्टीप्लाई हो रहा है तो पावर में फोर आ रहा है ना। ठंड लग रहा है, आओ आगे बढ़ो। तो अब अगर इसके आगे हम लोग देखेंगे तो ध्यान देना, मैं क्या बोल रहा हूं, आई अपने को दिया है दस परसेंट, ठीक है, वी निकालेंगे तो क्या होगा, one by one point one, कितना आ रहा है बताइए। फिर डी निकालेंगे तो क्या होगा, I by one plus I, कितना आ रहा है बताओ, zero point nine zero nine zero, ठीक है, डी बताओ zero point zero nine zero nine one, ठीक है। अब मेरे को बताओ आई टू, ठीक है, तो हम लोग इक्वेशन क्या बनाएंगे, one point one is what, one plus I two by two का स्क्वायर, तो कैसे निकालेंगे बताओ। So one point one to the power zero point five, या फिर ऐसे अगर इसको फॉर्म में लिखे तो so one point one to the power one by two minus one whole into two is what, I two. अब बस खाली बैठाते चलो, तो यही अगर अपने को आई फोर निकालने बोलेगा तो क्या करेंगे, one point one to the power one by four minus one whole into four is what, I four, ठीक है। उसके बाद में अगर अपने को आई ट्वेल्व निकालने बोलता है, that will be one point one to the power one by twelve minus one whole into twelve. Solve करो, बताओ कितना कितना आ रहा है।
चलो आई टू सॉल्व करो, आई टू सॉल्व करके बताओ कितना आ रहा है। हम्म, बोलो बेटा कितना आ रहा है आई टू? जीरो पॉइंट, ठीक है। I four nine six four five, I twelve zero point zero nine five six nine, ठीक है। अब नेक्स्ट में आओ, डी टू निकालना है अगर, ठीक है, तो अब अपने कर रहे हैं one minus D two by two का square is one point one to the power minus one, तो अपने क्या हो जाएगा one minus one point one to the power minus one by two, this whole thing into two is what, D two. Solve करो और फिर अपने टोन में बैठाएँगे। अगर डी फोर निकालना होगा तो क्या हो जाएगा one minus one point one to the power minus one by four, this whole thing into four. अगर अपने को डी ट्वेल्व निकालना होगा तो क्या हो जाएगा one minus one point one to the power minus, बोलो ना, अरे बोलो, one minus one point one to the power minus one by one by twelve into twelve. बोलो ना हाँ कि ना, ठीक है।
Zero point zero nine three zero seven.
D two का, हाँ बोलो क्या आ रहा है? Zero point zero nine three, zero point zero nine three zero seven four. दूसरे वाले का zero point zero nine four one eight, इसका zero point zero nine four nine three. ठीक है, बोलो हाँ कि ना, बोलो ना। ठीक है, अब अगर मान लो आई फोर दिया हुआ है आठ परसेंट का और डी टू निकालने बोल रहा है, ठीक है, अपना जो चालू जो किए थे टॉपिक एजेंडा तो यही था ना, कोई भी टाइम पीरियड का इंटरेस्ट रेट दे, कोई भी टाइम पीरियड का डिस्काउंट रेट निकालना आना चाहिए या फिर इंटरेस्ट रेट, एजेंडा तो यही था, तो वही कर रहे हैं। आओ, तो one minus D two by two का square is one by one plus I four by four to the power four. ठीक है, फ्लो को ब्रेक मत होने देना, मैं बार बार बोल रहा हूं, एक भी बच्चा क्लास मिस मत करना, मैं बार बार बोल रहा हूं, कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए क्लास मत मिस करना। ठीक है, so one minus D two by two square is one plus zero point zero eight by four whole to the power four. तो ये आ जाएगा one point zero two to the power minus four. So one minus D two by two, one point zero two to the power minus four by two. So this is what? One minus one point zero two to the power minus two whole into two is what? D two. बोलो हाँ कि ना? Zero point zero seven seven six six. ठीक है, ध्यान देना, हेडिंग लगाओ बाइनियल।
देखो अभी हम लोग किए आई टू, इसको बोलते हैं बाई एनुअली, एक साल में दो बार। बट ऐसा भी तो हो सकता है कि हर दो साल में एक बार कंपाउंडिंग हो, हर दो साल में एक बार कंपाउंडिंग हो। इसका मतलब क्या है, बाइनियल का जो इक्वेशन जो बनेगा, this will be I 0.5 by 0.5, इसको हम लोग बोलेंगे टू ईयरली इफेक्टिव, लिखते चलो, इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो अपने बनाएंगे वन प्लस आई का square is one plus I 0.5 by 0.5। मेरा बात ध्यान सुनना, one plus I 0.5 by 0.5 ये दो साल का accumulation factor है। इसके पावर में जब 0.5 लगेगा तब ये एक साल का accumulation factor बनेगा, ठीक है ना। क्योंकि, क्योंकि आई 0.5 बाय 0.5 क्या है, दो साल का रेट है ना, तो वन से जब प्लस करेंगे तो दो साल का बन रही है। तो सिंपल सा एक कैलकुलेशन करते हैं, आई अगर मान लो पांच परसेंट है तो आई 0.5 बाय 0.5 क्या होगा, अपने करेंगे 1.05 इंटू 1.05। सिंपल है एकदम, कुछ करने का दरकार ही नहीं है, क्योंकि पांच परसेंट अगर एक साल का है तो दो, दो साल का क्या हो जाएगा, तो कितना आएगा बताओ, 10.25%। बोलो हाँ या ना, इज इट ओके, यस और नो? ठीक है, यही अगर मान लो चार साल में एक बार होगा तो क्या होगा, तो this is four yearly effective rate of interest. अब ऐसे करने का तो कोई हिसाब नहीं है, I 0.2 by 0.2 will be five yearly, ठीक है। बट बेसिक अगर मान लो फाइव ईयर का इक्वेशन बनाते हैं, so one plus I to the power five is what, one plus I 0.2 by, माने बेसिकली तुमको ये समझना पड़ेगा 0.2 एक साल है तो टोटल क्या है, पांच साल।
ठीक है, माने 1 ईयर इज 0.2, माने 20% इज 1 ईयर, सो 100% इज 5 इयर्स। ठीक है ना? ठीक है, आज के लिए इतना ही, थैंक यू। ठीक है, कल सेम टाइम पे क्लास है। Thank you so much.